परिंदों से भी ऊंची हमारी उड़ान होगी, परिंदों से भी ऊंची हमारी उड़ान होगी, एक बार नहीं कई बार होगी। चल रहा होगा ज़माने में जब हार का दौर, देखना जीत हमारी उसी दौरान होगी। नमस्कार दोस्तों, Happy Study Zone में आपका स्वागत है। और आज फिर से हम लोग डिस्कस करने वाले हैं झारखंड के क्षेत्रीय राजवंश और बहुत ज़बरदस्त सेशन आज रहने वाला है, क्योंकि बहुत ज़बरदस्त तरीके से लगभग 140 प्लस क्वेश्चन करने वाले हैं। ठीक है, तो आपके लिए बहुत ज़बरदस्त सेशन रहने वाला है और झारखंड के सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और स्पेशली JSSC CGL के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 40 क्वेश्चन पूछे जाने हैं, यानी कि टोटल 120 मार्क्स आपका यहाँ से आने वाला है। और अगर आप सिक्योर करना चाहते हैं 120 में से 120, तो डेली आप ज्वाइन करिए 8 बजे। ठीक है, चलिए नमस्कार, जोहार और वेरी वार्म गुड मॉर्निंग। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं हम क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ में, और फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए। ये, ये लीजिए आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। किस जनजाति के लोगों द्वारा सबसे पहले झारखंड राज्य के निर्माण की प्रक्रिया शुरू की गई थी? इसका आंसर आपको बताना है और काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न अक्सर आपको ऐसे एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं। बताइएगा फटाफट से इसका सही आंसर क्या बनेगा। चलिए सभी की तरफ से आना चाहिए। देखिए इससे रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन की हम पहले बात कर लें तो आपको सबसे पहले एक चीज़ ये पता होना चाहिए कि सबसे पहले मुंडा जनजाति के द्वारा है ना झारखंड निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो गई थी और उसमें भी से किसने शुरू किया था, तो याद रखिएगा सर्वप्रथम किसने किया था, तो नाम आएगा बिरसा मुंडा का। ठीक है, बिरसा मुंडा ने सबसे पहले किया था। अच्छा, उससे पहले ये बात करते हैं कि मुंडा जनजाति का प्रवेश झारखंड में कब हुआ था, अगर आपसे पूछ ले तो याद रखिएगा 600 बीसी में। ठीक है, 600 ईसा पूर्व में अ, मुंडाओं का झारखंड में प्रवेश हो गया था। और सबसे पहले झारखंड राज्य निर्माण की प्रक्रिया मुंडा ने, खास करके बिरसा मुंडा ने शुरू किया था, आपको इसका पता होना चाहिए। अच्छा, बिरसा मुंडा ने आ, क्या किया था, सूतिया पाहन को मुंडा का शासक नियुक्त किया था। किसे, याद रखिएगा सूतिया पाहन को, सूतिया पाहन को, राइट। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो क्या है ना कि इसी के नाम पर सूतिया पाहन का नाम क्या रखा था बताइए, सूतिया नागखंड रखा था। याद रखिएगा क्या रखा था, सूतिया नागखंड रखा था। ठीक है, सूतिया पाहन के नाम पर ही। और आपको पता है कि सूतिया नागखंड इस राज्य को सूतिया पाहन के कितने गढ़, तो टोटल 7 गढ़ में और टोटल 21 परगना में विभक्त किया था। टोटल 7 गढ़ और 21 परगना में विभक्त किया था, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, अब देखिए अगर हम क्षेत्रीय राजवंश के बारे में बात कर रहे हैं तो आपको और क्या याद रखना चाहिए क्षेत्रीय राजवंश में, आपको कौन-कौन सा राजवंश देखने को मिलेगा, तो देखिए सबसे पहले आपको छोटा नागपुर देखने को मिलेगा। ठीक है, उसके बाद पलामू राजवंश देखने को मिलेगा, उसके बाद धनबाद है, है ना, उसके बाद सिंहभूम देखने को मिलेगा, फिर रामगढ़ देखने को मिलेगा और बहुत सारे अन्य छोटे-छोटे देखने को मिलेंगे जिसके बारे में हम ऑलरेडी बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर आप छोटा नागपुर राजवंश की बात करेंगे तो इसमें मुंडा राजवंश, फिर नागवंश वगैरह वगैरह ये सारी चीज़ें देखेंगे, हालांकि हम बाद में डिस्कस कर रहे होंगे। तो इसका आंसर बताइए क्या होगा कि किस जन जनजाति के लोगों द्वारा सबसे पहले झारखंड निर्माण प्रक्रिया शुरू की गई थी? तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी, जितने भी आंसर कर रहे हैं सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। So option number C is correct one, option number C इसका सही आंसर बनेगा। चलिए आगे बताइएगा क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर ये लीजिए। इसका आंसर बता दीजिएगा कि मुंडा जनजाति का वह कौन सा व्यक्ति था जिसने सबसे पहले झारखंड राज्य निर्माण की प्रक्रिया शुरू की थी। अभी कुछ देर पहले ही हमने बताया था और इसका आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए। हमने कहा कि मुंडा जनजाति का प्रवेश कब शुरू हो गया था, तो छः सौ ईसी छः सौ बीसी में हो गया था, यानी कि छः सौ ईसा पूर्व में हो गया था। और हमने बताया कि सबसे पहले झारखंड राज्य निर्माण की प्रक्रिया मुंडा जनजाति ने शुरू किया था और मुंडा जनजाति में भी कौन, रिसा मुंडा ने, रिसा मुंडा ने। और रिसा मुंडा ने अपना क्या कहते हैं इसको, अपना शासक किसे नियुक्ति किया था, सूतिया पहान को किया था। और इसी के नाम पर उस राज्य का नाम क्या रखा गया था, सूतिया नागखंड रखा गया था, जो कि सात सात परगना में, ठीक है, सात गढ़ में और इक्कीस परगना में विभक्त हो गया था। ये आपको याद रखना है, सात गढ़ में और इक्कीस परगना में, ठीक है। चलिए अब इसका आंसर बताइएगा क्या बनेगा। बिल्कुल करेक्ट आंसर आना शुरू हो गया है, रीसा या रीता मुंडा इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। रीता या रीसा मुंडा भी बोला जाता है। तो आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर सी बनेगा। जितने भी आप लोग ऑप्शन नंबर सी चूज कर रहे हैं, option number C is correct one. Very good guys, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर, अच्छा एक चीज़ और आपको क्या याद रखना है कि आ, एक चीज़ ज़बरदस्त चीज़ आप ये याद रखिए कि उसका जो उत्तराधिकारी था, यानी कि मुंडाओं का, मुंडा का अंतिम जो राजा था उत्तराधिकारी कौन था बताइए, सूतिया पाहन। ऐसे समझिए कि सूतिया पाहन का उत्तराधिकार कौन बना, जैसे सूतिया पाहन शासक बना था, था तो याद रखिएगा इसका जो उत्तराधिकारी बना था मद्रा मुंडा बना था। उत्तराधिकारी की अगर बात करते हैं, ठीक है, सूतिया पाहन के बाद, ठीक है। चलिए तो इसका आंसर तो हम ऑप्शन नंबर सी चूज़ करेंगे, जितने भी सी थे बिल्कुल सही थे, राइट। ओके नेक्स्ट बताइएगा थ्री नंबर क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। निम्न में से किस व्यक्ति को रीता या रीसा मुंडा द्वारा शासक नियुक्त किया गया था? अभी तुरंत हमने थोड़ी देर पहले ही बताया था, आपको याद हो गया होगा कि 600 ईसा पूर्व में यानी कि 600 बीसी में मुंडा का प्रवेश हुआ था और झारखंड निर्माण की प्रक्रिया सबसे पहले मुंडा जनजाति ने शुरू किया था। और मुंडाओं का राजा किसे घोषित किया गया था, शासक बोल, बोले तो किसे किया गया था? सबसे पहले मुंडाओं की, मुंडाओं द्वारा कौन था, तो रिसा मुंडा था जिसने झारखंड निर्माण की प्रक्रिया शुरू की। और रिसा मुंडा ने किसे शासक घोषित किया था, सूतिया पाहन को किया था। इसी के नाम पर सूतिया नागखंड रखा गया जिसमें सात गढ़ और टोटल इक्कीस परगना रखे गए, ठीक है। जिसका जिसका उत्तराधिकारी कौन रहा, तो मदरा मुंडा रहा था। लेकिन यहाँ पे पूछ रहा है इसका सही आंसर क्या बनेगा, सूतिया पाहन। जितने भी, भी आप लोग आंसर कर रहे हैं बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा और सभी की तरफ से बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा है, वेरी गुड। चलिए बहुत बढ़िया गाइस। सो ऑप्शन नंबर कौन सा बनेगा, क्वेश्चन नंबर, चलिए बताइए फटाफट से आंसर क्या बनेगा।
बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा, सुतिया पाहन। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ और इसका आंसर सभी को बता दीजिएगा क्या होगा। ये लीजिए, बताइएगा कि सुतिया पाहन ने अपना नव स्थापित राज्य का नाम क्या रखा था। इसके बारे में अभी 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 तुरंत हमने बताया था और मैं चाहूँगा कि इसका भी आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए और फटाफट से बताइए इसका सही आंसर क्या बनेगा। चलिए बताइए, सभी की तरफ से इसका आंसर आना चाहिए गाइस। बिल्कुल अभी तुरंत हमने बताया कि सूतिया पाहन के नाम पर क्या रखा था, सूतिया नागखंड रखा गया था। सूतिया नागखंड ये आपको याद रखना है, जिसमें से टोटल सात गढ़, टोटल सात गढ़ और परगना कितना, तो टोटल इक्कीस परगना में विभक्त था। टोटल कितना, तो इक्कीस परगना में विभक्त था, ये आपको याद रखना है। देखिए सात गढ़ अगर आप एक बार जानना चाहें तो मैं बता दूं कि सात गढ़ कौन-कौन से थे, एक बार सुन लीजिएगा, ध्यान से सुन लीजिएगा। देखिए सबसे पहले लोहागढ़ है, उसके बाद पालूनगढ़ है जिसे पलामू लोहर, लोहा, लोहागढ़ को लोहरदगा, उसके बाद सिंहगढ़ जो कि सिंहभूम, और उसके बाद मानगढ़ जिसको मानभूम बाद में धनबाद जाना गया, सरगुजागढ़, उसके बाद कौशलगढ़ और एक हजारीबाग। टोटल सात गढ़ थे और इक्कीस परगना। ठीक है, आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर डी बनेगा। जितने भी आप लोग ऑप्शन नंबर डी चूज कर रहे हैं, option number D is correct one. ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। इसका आंसर बता दीजिएगा सभी को क्या बनेगा। ये लीजिए, सूतिया नागखंड का प्रथम राजा कौन था, इसके बारे में अभी हमने बताया था और इसका आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए। फटाफट से बताइए आंसर क्या बनेगा क्वेश्चन नंबर फाइव का। चलिए बताइए, सूतिया नागखंड का प्रथम राजा कौन था, फटाफट से इसका आंसर बताइए सभी को। हाँ, फाइव का आंसर सभी को बता दीजिए क्या बनेगा। चलिए फाइव का आंसर आना शुरू हो गया है, बिल्कुल सूतिया पाहन बनेगा। अभी हमने थोड़ी देर पहले बताया भी था, तो सूतिया पाहन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और झारखंड निर्माण की प्रक्रिया मुंडा, खास करके रीता या रिसा मुंडा ने शुरू किया था, ये भी आपको याद रखना है। चलिए बहुत बढ़िया बनेगा ऑप्शन नंबर सी, जितने भी कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे बढ़िए और आगे का आंसर दीजिएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर क्या बनेगा, सूतिया नागखंड का अंतिम राजा कौन था, सूतिया नागखंड का अंतिम राजा कौन था, या फिर कह लीजिए कि सूतिया पाहन का उत्तराधिकारी कौन था। ठीक है, सूतिया पाहन का उत्तराधिकारी कौन था ये आपको बताना है, या अंतिम राजा कौन था। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर सभी को बता दीजिएगा। चलिए फटाफट से सभी की तरफ से इसका आंसर आना चाहिए गाइस। क्या बात है, मदरा मुंडा, मदरा मुंडा, सभी की तरफ से मदरा मुंडा आंसर आ रहा है और बिल्कुल सही आंसर भी है मदरा मुंडा, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है guys, option number A is correct one. जितने भी ए आप लोग आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, सुतिया नागखंड, इसके बारे में ऑलरेडी हमने बात किया था। ठीक है, ओके नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर ये लीजिए कि नागवंशी राज्य की स्थापना कब की गई थी, नागवंशी राज्य की स्थापना कब की गई थी, आपको इसका आंसर बता देना है ये कब की गई थी। तो प्रथम शताब्दी में, प्रथम शताब्दी में खास करके चौंसठ ईस्वी में बोला जाता है, तो प्रथम शताब्दी आप बोल सकते हैं कि प्रथम शताब्दी में नागवंशी राज्य की स्थापना की गई थी। और आप जानते हैं कि पहले नागवंशी राजा कौन बने थे? तो फनी मुकुट राय बने थे। आपको पता होना चाहिए कि फनी मुकुट राय बने थे। और आपको पता है ना कि अंतिम जो राजा हुए थे मदरा मुंडा हुए थे और उसका कोई भी उत्तराधिकारी नहीं था, ठीक है। इसलिए इन्होंने क्या किया था कि फनी मुकुट राय को ही गोद लिया था। और इसी फनी मुकुट राय ने नागवंशी राज्य की स्थापना की थी। और अब राजधानी कहाँ बनाई थी बताइए? राजधानी बनाई थी सुतियांबे। आपको पता होना चाहिए कि इन्होंने कहाँ राजधानी बनाई थी, तो सुतियांबे राजधानी बनाई थी। दैट्स ए इंपॉर्टेंट वन, ठीक है। सारी चीज़ें क्लियर हो गई। तो आंसर क्या बनेगा बताइए? ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। जितने भी आप लोग ऑप्शन नंबर ए चूज़ कर रहे हैं, ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं और इससे रिलेटेड सारी चीज़ें हम डिस्कस कर रहे होंगे। ये लीजिए बताइएगा इसका आंसर कि नागवंशी राज्य की स्थापना किसने की थी। अभी तुरंत मैंने बताया कि नागवंशी राज्य की स्थापना किसने की थी। इसका फटाफट से आंसर सभी को बता दीजिए। देखिए थोड़ा सा हम अगर फनी मुकुट राय के बारे में जानना चाहें तो क्या क्या आप यहाँ से याद रख सकते हैं फनी मुकुट राय से। तो देखिए सबसे पहले बात तो ये याद रखिए कि आ, मुंडा राजा के बाद में नागवंश शासन का राज्य स्थापित हो गया था, ठीक है। उसके बाद फनी मुकुट राय इस राज्य का जो था वो स्थापना किया था, ठीक है, नागवंश राज्य का। और इसे और किस नाम से जाना जाता है बताइए? आदि पुरुष के नाम से जाना जाता है, यह याद रखिएगा। आदि पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? तो फनी मुकुट राय को जाना जाता है। सुतियांबे इन्होंने राजधानी बनाई सुतियांबे, और सुतियांबे में ही क्या है, एक सूर्य मंदिर भी है। सुतियांबे में एक सूर्य मंदिर भी है वहाँ पर, ये आपको याद रखना है। और फनी मुकुट राय ने अपना दीवान किसे बनाया, अगर आपसे पूछ लें कि फनी मुकुट राय ने अपना दीवान किसे बनाया था, तब आप याद रख सकते हैं ये भवराय श्रीवास्तव को बनाया था, जो कि एक गैर आदिवासी था, राइट, मतलब आदिवासी नहीं था। तो भवरा भवराय श्रीवास्तव को क्या किया था इन्होंने, दीवान बनाया था, ठीक है। चलिए तो आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, यानी कि नागवंशी राज्य की स्थापना प्रथम शताब्दी में किसने की थी, फनी मुकुट राय ने की थी, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। आगे बताइएगा, ये लीजिए, प्रथम नागवंशी राजा कौन था, प्रथम नागवंशी राजा कौन था, तो अभी इसका आंसर क्या बन जाएगा, फनी मुकुट राय, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। जितने भी आंसर कर रहे हैं आप लोग, बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और हमने इनके बारे में बताया क्या कि इन्हें आदि पुरुष के नाम से जाना जाता है, आदि पुरुष के नाम से फनी मुकुट राय को जाना जाता है। उसके बाद आगे क्या याद रख सकते हैं कि दीवान, दीवान का नाम क्या था गाइस, दीवान का तो याद रखिएगा भवराय, ठीक है, भवराय श्रीवास्तव, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अच्छा चलिए आगे बात करते हैं। तो देखिए एनी शाह के बारे में थोड़ा सा बात करना चाहें तो एनी शाह के बारे में क्या याद रख सकते हैं कि सोलह सौ इक्यानवे में एनी शाह ने क्या था, क्या किया था, जगन्नाथ मंदिर का निर्माण करवाया था। जगन्नाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था, तो याद रखिएगा एनी शाह ने करवाया था, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो आंसर क्या बनेगा इसका, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। जितने भी बी आप लोग आंसर कर रहे हैं, बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर, ये लीजिए कि नागवंशी शासक फनी मुकुट राय की राजधानी कौन सी थी। फनी मुकुट राय की राजधानी कौन सी थी, यानी कि इन्होंने अपनी राजधानी कौन सी बनाई थी, इसका आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए और फटाफट से इसका आंसर दीजिएगा सभी को। चलिए फटाफट से बता दीजिएगा, जगन्नाथ मंदिर का निर्माण, एग्जैक्टली बिल्कुल सही बात है। गुड मॉर्निंग। चलिए बताइएगा। देखिए सबसे पहले अगर बात करेगा कि इसका आंसर क्या बनेगा तो बिल्कुल करेक्ट आंसर आना शुरू हो गया ऑप्शन नंबर बी सुतियांबे। हमने कई बार बताया है इसी वीडियो में, तो सुतियांबे इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि मद्रा मुंडा का उत्तराधिकारी था बोल सकते हैं। उत्तराधिकारी नहीं बोलेंगे, बिल्कुल ये बोलेंगे कि उन्होंने गोद लिया था। तो फनी मुकुट राय ने नागवंशी की स्थापना की थी पहली शताब्दी में, प्रथम शताब्दी में, यानी कि सिक्सटी फोर ईस्वी में, आप ऐसे समझ सकते हैं। उसके बाद अगर हम बात करते हैं खोखरा के बारे में, तो खोखरा राजधानी किसने बनाया था? खोखरा या खोखरा कह सकते हैं, ये भीमकर्ण ने बनाया था। भीमकर्ण ने खोखरा या खोखरा राजधानी बनाया था। और भीमकर्ण एकमात्र ऐसा क्या था, राजा था या शासक था जिन्होंने कर्ण की उपाधि की, सब राय, सभी लोग राय की उपाधि धारण करते थे, लेकिन भीमकर्ण ने कर्ण की उपाधि धारण की थी। उसके बाद अगर आप दोईसा की बात करिएगा तो दोईसा कौन लाया था बताइए? दोईसा लाया था दुर्जन शाह। दुर्जन शाह जिसके बारे में हम बात करेंगे, हीरा का पारखी था, जो कि जहांगीर ने इसे किसकी उपाधि दी थी? शाह की उपाधि दी थी और 12 साल इनको कैद करके भी रखा गया था। हालांकि बाद में इसके बारे में हम बात कर रहे होंगे। और चूटिया राजधानी किसने बनाया था अगर आपसे पूछ ले तो चूटिया राजधानी किसने बनाया था बताइए? प्रताप राय ने बनाया था। प्रताप राय ने चूटिया राजधानी बनाया था। तो नागवंशी शासन का प्रथम राजधानी कौन सा था? सुतियांबे हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी, जितने भी आप लोग ऑप्शन बी चूज कर रहे हैं, option number B is correct one. Very good guys, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर इलेवन का सही आंसर, ये लीजिए, बहुत अच्छा प्रश्न है। जे रीड के अनुसार नागवंशी राज्य की स्थापना कब की गई थी? आपको इसका आंसर बता देना है। जे रीड के अनुसार नागवंशी राज्य की स्थापना कब की गई थी? महत्वपूर्ण प्रश्न, और ग्यारह का करेक्ट आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए। बिल्कुल दसवीं शताब्दी में उन्होंने कहा था, दसवीं शताब्दी, ऑप्शन नंबर सी बनेगा। और नागवंशी के बारे में बताया कि प्रथम नागवंशी राजा फनी मुकुट राय, जिन्हें क्या आदिवासी है ना, आदि पुरुष के नाम से जाना गया, आदि पुरुष के नाम से जाना गया, ये आपको याद रखना है फनी मुकुट राय के बारे में। इन्होंने सुतियांबो, सुतियांबे को राजधानी बनाई। इन सारी चीज़ों को हमेशा आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़े। और दीवान का नाम क्या था बताइए? भवराय, भवराय, भवराय श्रीवास्तव, ठीक है, भवराय श्रीवास्तव, फनी मुकुट राय के दीवान, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो आंसर क्या बनेगा? रीड के अनुसार, जे रीड के अनुसार दसवीं शताब्दी में, ठीक है, ऑप्शन सी बनेगा। चलिए आगे बताइए, बताइएगा कि नागवंशी शासक फनी मुकुट राय का राज्य कितने परगना में विभाजित था? ये लीजिए, फनी मुकुट राय के बारे में पूछा है, ना कि सूतिया पाहन। अगर सूतिया पाहन पूछा होता तब हम क्या करते, तब हम कहते कि टोटल सात गढ़ और इक्कीस परगना में बटा है, लेकिन यहाँ पे फनी मुकुट राय के बारे में पूछा है तब इसका आंसर बताना है क्या बनेगा। अगर सूतिया पाहन का पूछेगा तब आंसर हम ये करेंगे, लेकिन फनी मुकुट राय का आंसर क्या होगा? बारह का सभी को फटाफट से आंसर कर दीजिएगा। चलिए सभी को बताइए क्या आंसर बनेगा बारह का।
बिल्कुल सी बन जाएगा। जितने भी सी आंसर कर रहे हैं छियासठ, सिक्सटी सिक्स इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। जितने भी आप लोग ऑप्शन नंबर सी चूज़ कर रहे हैं बिल्कुल सही आंसर है। पीडीएफ मिल जाता है, पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, आपको पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा, कमेंट बॉक्स में ही पिन किया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर, इसका भी आंसर मेरे ख्याल से सभी को आना चाहिए। निम्न में से किस राजा को नागवंश का आदि पुरुष कहा जाता है? अभी तुरंत हमने बताया कि नागवंश का आदि पुरुष किसे कहा जाता है, तो ये फनी मुकुट राय को कहा जाता है, फनी मुकुट राय को कहा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। जिन्हें क्या कहा जाता है बोलिए, आदि पुरुष के नाम से जाना जाता है। अभी थोड़ी देर पहले ही हमने बताया था कि आदि पुरुष के नाम से फनी मुकुट राय को जाना जाता है, जिसका दीवान का नाम क्या था? दीवान का नाम अगर पूछ ले तो भव भवराय श्रीवास्तव, ठीक है। उसके बाद याद रखिएगा कि प्रथम शताब्दी में इसका निर्माण किया गया था, जो कि मद्रा मुंडा के बाद नागवंश की स्थापना किए थे फनी मुकुट राय ने, ठीक है। इतनी सारी चीज़ें आपको याद हो गई होंगी। सुतियांबे इन्होंने राजधानी बनाई थी, सुतियांबे, ठीक है। इतना सारी चीज़ आपको याद रखना। उसके बाद अगर बात करेगा एनी शाह के बारे में, तो एनी शाह के बारे में अभी हमने क्या बताया, आपको याद होगा कि सोलह सौ इक्यानवे ईस्वी में इन्होंने जगन्नाथ मंदिर जो रांची में है, जगन्नाथ मंदिर का निर्माण करवाया था। सोलह सौ इक्यानवे ईस्वी में एनी शाह ने जगन्नाथ मंदिर का निर्माण कराया था। इसका आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर ए, जिन्हें आदि पुरुष के नाम से जाना जाता है। आगे बताइएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर। फनी मुकुट राय का विवाह निम्न में से किस घराने की राजकुमारी से हुआ था? अच्छा प्रश्न है, इसका आंसर सभी को बता दीजिएगा क्या बनेगा। चलिए फटाफट से इसका आंसर सभी को बता दीजिएगा, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन का सही आंसर। चलिए क्या बात है, ऑप्शन नंबर डी बन जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यानी कि पंचेत इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी आप लोग ऑप्शन नंबर डी चूज कर रहे हैं, option number D is correct one. चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आंसर बताइएगा कि पंचेत राज्य स्थित था, पंचेत राज्य कहाँ स्थित था, इसका आंसर आपको बताना है और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और इसका आंसर बताइए सभी कोई क्या बनेगा। चलिए फिफ्टीन का आंसर क्या बनेगा, बहुत बढ़िया, ऑप्शन नंबर ए बनेगा, यानी कि नागवंशी राज्य के पूर्व में, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। नागवंशी के बारे में ऑलरेडी हम बता चुके हैं कि प्रथम राजा कौन थे, फनी मुकुट राय थे, जिन्होंने सुतियांबे राजधानी बनाई, जिन्हें आदि पुरुष के नाम से जाना जाता है, और भाव राय श्रीवास्तव इसके दीवान थे। ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ में, ये लीजिए बताइएगा। फनी मुकुट राय ने पंचेत राज्य की सहायता से किस राज्य को पराजित करने में सफलता प्राप्त की थी? इसका आंसर बता दीजिएगा। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन का सही आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए। चलिए बताइए, फटाफट बता दीजिए इसका आंसर क्या बनेगा। सिक्सटीन का सही आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए, फटाफट बताइए गाइस। बिल्कुल सिक्सटीन का आंसर आना शुरू हो गया, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। ऑप्शन नंबर ए बन जाएगा, यानी कि क्योंझर राज्य। जितने भी आंसर कर रहे हैं option number A Keonjhar, option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्योंझर से एक चीज़, एक नाम आपको याद आना चाहिए, चंद्रानी मुर्मू। चंद्रानी मुर्मू, अब बताइएगा चंद्रानी मुर्मू किससे संबंधित है, आपको बता दीजिएगा, आपको बताना है। तो सबसे कम उम्र में फीमेल में ये लोकसभा के सदस्य बनी थी, ये आपको पता होगा। क्योंझर कहाँ, उड़ीसा, ठीक है, याद रखिएगा, ये वाला आप याद रख सकते हैं। आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर ए बनेगा। जितने भी ए आंसर कर रहे हैं क्योंझर राज्य बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट बताइएगा कि क्योंझर स्थित था, क्योंझर कहाँ स्थित था, तो अभी शायद ये रिपीट हो गया है, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर बन जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बताइएगा एटीन नंबर क्वेश्चन का आंसर ये लीजिए, इसके बारे में हमने कई बार बताया भी है वैसे। निम्न में से नागवंशी शासक फणिमुकुट राय का दीवान कौन था? अभी कुछ देर पहले ही हमने आ, इसके बारे में बताया था और मेरे ख्याल से सारी चीज़ें याद हो गई होंगी। चंद्रानी मुर्मू एग्जैक्टली। अब आंसर बता दीजिएगा कि नागवंशी शासक फणिमुकुट राय का दीवान कौन था। अब तक याद हो गई होगी, मैंने कहा ऑप्शन नंबर सी यानी कि भवराय श्रीवास्तव इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। मैंने कई बार इसी वीडियो में बताया है और अब तक आपको याद होना चाहिए, ठीक है, अब तक आपको याद हो जाना चाहिए। फणी मुकुट राय के बारे में पहली शताब्दी याद रखिए, दूसरी चीज़ फणी मुकुट राय ने इसका आ, क्या करते हैं, आ, स्थापना की, ये याद रखिए। आदि पुरुष कहा जाता है, ये याद रखिए। सुतियांबे इन्होंने राजधानी बनाई जहाँ पर उन्होंने एक सूर्य मंदिर भी बनाया था, ये याद रखिए, ठीक है। और फणी मुकुट राय के बाद मुकुट राय, फिर उसके बाद मदन राय और प्रताप राय इसके शासक बने थे, ठीक है। भवराय श्रीवास्तव इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, जितने भी आंसर कर रहे हैं। आगे बताइएगा नाइनटीन का आंसर। अच्छा प्रश्न है कि किस नागवंशी शासक ने अपने राज्य में गैर आदिवासियों को आश्रय प्रदान किया था। अभी हमने बताया था ना कि करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा नाइनटीन का, गैर आदिवासी कौन था, तो भवराय श्रीवास्तव जो था वो गैर जनजाति था, जिसको क्या किया था फनी मुकुट राय ने, बोलिए क्या बनाया था, दीवान बनाया था, ठीक है। नाइनटीन का आंसर बताइएगा, ऑप्शन नंबर ए बन जाएगा, बिल्कुल बनेगा ऑप्शन नंबर ए। जितने भी ए आप लोग आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। So option number A is correct one, option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। आगे बढ़ते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ। इसका आंसर बता दीजिएगा कि नागवंशी शासक फनी मुकुट राय की हत्या किसने की थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, फटाफट से इसका आंसर सभी को बता दीजिएगा, इसकी हत्या किसने की थी। ट्वेंटी का आंसर बता देना है आप सभी को। चलिए बी बाघदेव सिंह ने, ठीक है, बाघदेव सिंह ने। ऑप्शन क्या बनेगा बताइए, ऑप्शन नंबर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। जितने भी आप लोग ऑप्शन नंबर बी आंसर कर रहे हैं। और बाघदेव सिंह से आपको पता होना चाहिए कि रामगढ़ राज्य में सी वंश की स्थापना सबसे पहले बाघदेव सिंह ने कब किया था बताइए। बाघदेव सिंह ने अब बता सकते हैं तेरह सौ अड़सठ ईस्वी में किया था, याद रखिएगा तेरह सौ अड़सठ ईस्वी में किया था। और इन्होंने राजधानी बनाई थी किसे बताइए, सीसिया को इन्होंने राजधानी बनाई थी, ये आपको याद रखना है। तो आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी बनेगा। जितने भी बी आंसर कर रहे हैं बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी।
चलिए आगे बढ़ते हैं और बताइएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का आंसर, ये लीजिए। निम्न में से किसके शासनकाल में पलामू किला का निर्माण कराया गया था? किसके शासनकाल में पलामू किला का निर्माण कराया गया था? अब देखिए पलामू किला की बात कर रहे हैं तो दो किला आप समझिए ऐसे कि एक आप क्या समझना है आपको कि एक <coughs> सॉरी एक नया किला होगा और एक पुराना किला होगा। अगर हम नया किला की बात करते हैं तो नया किला का निर्माण किसने करवाया था? तो मेदिनी राय ने करवाया था। मेदिनी राय ने नया किला का निर्माण कराया था। और पुराना किला अगर आपसे पूछ ले तो पुराना किला का निर्माण किसने करवाया था? तो प्रताप राय ने कराया था। इन सारी चीज़ों को आप याद रख सकते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो ट्वेंटी वन का सही आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा इसका। अगेन क्या आंसर बनेगा? ऑप्शन नंबर सी बन जाएगा, यानी कि प्रताप राय इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। जितने भी सी आप लोग आंसर कर रहे हैं प्रताप राय बिल्कुल करेक्ट आंसर है। So option number C is correct one. ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की। इसका आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। चलिए, प्रताप राय ने अपनी राजधानी सुतियांबे से किस स्थान पर स्थानांतरित किया था? प्रताप राय ने अपनी राजधानी कहाँ स्थानांतरित किया था? अब फटाफट से बता दीजिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का सही आंसर। सभी की तरफ से इसका करेक्ट आंसर आना चाहिए। चलिए बताइएगा। तो प्रताप राय की अगर बात करेगा तो सबसे पहले क्या है ना कि फनी मुकुट राय ने सुतियांबे राजधानी बनाई थी, आपको पता है सुतियांबे इन्होंने राजधानी बनाई। और उसके बाद प्रताप राय ने कहाँ पर राजधानी बना दिया था? चुटिया बनाया था। चुटिया कहाँ पर है पता है ना? रांची में, राइट। चुटिया राजधानी बनाया था। और चुटिया के बाद खोखरा कौन बनाया था बताइए? खोखरा कौन बनाया था आपको भी बता सकते हैं, भीमकर्ण ने बनाया था। भीमकर्ण, भीमकर्ण ने बना था, ये आपको याद रखना है। तो आंसर क्या बनेगा बताइए? ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। जितने भी आप लोग ऑप्शन नंबर बी चूज कर रहे हैं, option number B is correct one, option number B इसका बिल्कुल सही आंसर बन जाएगा। लाइक कर लीजिएगा इस, जितने भी लोग नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का आंसर कि निम्न में से किस नागवंशी राजा ने सबसे पहले कर्ण की उपाधि धारण की थी? इसके बारे में ऑलरेडी हमने बात किया था, इसके बारे में भीमकर्ण के बारे में कि भीमकर्ण से रिलेटेड एक चीज़ आप ये क्या याद रख लीजिएगा कि भीमकर्ण ने भीमकर्ण ने राजधानी कहाँ बनाई थी? तो इन्होंने चुटिया से खोखरा राजधानी बनाया था, खुखरा, ठीक है, खुखरा इन्होंने राजधानी बनाई थी। ये आपको एक चीज़ याद रखना है। और इन्होंने ही भीम सागर का निर्माण भी करवाया था। भीम सागर का भी निर्माण इस किसने करवाया था? तो भीमकर्ण ने करवाया था। और एक बारवा का युद्ध भी लड़ा गया था इसी के समय, ठीक है, सरगुजा के है कि रक्सेल राजा के साथ बारवा का युद्ध भी लड़ा गया था। ये आपको याद रखना काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। और भीमकर्ण ने क्या किया था गाइस कि जो रक्सेल राजा, जो रक्सेल क्षेत्र है उसमें काफ़ी लूटपाट किया था और वहाँ से वासुदेव राय की मूर्ति भी प्राप्त किया था। वासुदेव राय की मूर्ति भी प्राप्त किया था। इतने सारी चीज़ों को आप याद रख सकते हैं कहाँ से? भीमकर्ण से। तो भीमकर्ण एक ऐसा राजा था जिन्होंने राय के जगह पे कर्ण की उपाधि धारण की, ठीक है। इन सारी चीज़ों को याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। जितने भी बी आप लोग आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट है। आगे बताइएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का सही आंसर, ये लीजिए।
नागवंशी राजाओं द्वारा धारित कर्ण की उपाधि किस राजवंश से प्रभावित थे? ये लीजिए, बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न और इसका आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए। चलिए बताइए इसका सही आंसर क्या बनेगा 24 का। बिल्कुल 24 का ऑप्शन नंबर सी बनेगा, यानी कि कलचुरी राजवंशी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। कलचुरी राजवंश जितने भी आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट मार्क करके चलिएगा। और इसका आंसर क्या बनेगा? तो कलचुरी राजवंश जो कि नागवंश राजाओं द्वारा धारित कर्ण की उपाधि किससे प्रभावित थी? तो कलचुरी राजवंश से प्रभावित थी। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। आगे बताइएगा गाइस क्वेश्चन नंबर 25, इसके बारे में अभी तुरंत हमने कुछ देर पहले ही बताया था। बताइए बारवा की लड़ाई में सरगुजा के रक्सेल राजा को किसने पराजित किया था? किसने पराजित किया था? अभी कुछ थोड़ी देर पहले ही हमने बताया था। आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। तो जितने भी आंसर कर रहे हैं option number A Bhimkarna, right, option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। आप सभी की तरफ से बिल्कुल करेक्ट आंसर आता हुआ, सो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर बन जाएगा। देखिए अगर आप शिवदास कर्ण से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन की बात करते हैं तो देखिए आपको यहाँ से क्या क्या याद रखना है। सबसे पहले याद रखिएगा कि गुमला में, गुमला में इन्होंने क्या किया था कि हापा मुनि मंदिर का निर्माण करवाया था, ठीक है, हापा मुनि मंदिर, मैं गांव नहीं बोल रहा हूँ, मंदिर बोल रहा हूँ। हापा मुनि मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? शिवदास कर्ण ने करवाया था। लेकिन आपको एक याद है ना महामाया मंदिर, लेकिन महामाया मंदिर देखिए कन्फ्यूज़न क्या होता है, महामाया मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो महामाया मंदिर जो कि किसने करवाया था बताइए, महामाया मंदिर का निर्माण तो ये गजघंट राय ने करवाया था। कल की वीडियो में हमने बताया था कब किया था, तो 908 ईस्वी में किया था गजघंट राय ने महामाया मंदिर का निर्माण, जो कि गुमला में ही है, ठीक है, जो कि गुमला में ही है। और शिवदास कर्ण ने हापा मुनि मंदिर का निर्माण करवाया, जो भी कहाँ पर है, ये भी कहाँ है, तो ये गुमला में स्थित है, ठीक है, गुमला में स्थित है। कौन सा मंदिर? तो याद रखिएगा हापा मुनि मंदिर। और इस मंदिर में जो है वो याद रखिएगा कि सियानाथ देव, याद रखिएगा नाम सियानाथ देव जो थे, सियानाथ देव, उनके हाथों से क्या हुआ था कि भगवान विष्णु, भगवान विष्णु की प्रतिमा स्थापित की गई थी, ये भी आप याद रख सकते हैं। और ये मराठा, एक मराठा ब्राह्मण थे, ये भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, छत्रकर्ण के बारे में थोड़ा सा जानना चाहेंगे क्या? चलिए छत्रकर्ण बारे के बारे में इतना बचाने कि छत्रकर्ण के काल में ही क्या हुआ था बताइए कि कोराम्बे है ना, विष्णु की मूर्ति, विष्णु की मूर्ति जो है ना ये कोराम्बे में स्थापित की गई थी, ठीक है, याद रखिएगा काफ़ी महत्वपूर्ण है। और ये किसके समकालीन थे पूछ लिया जाता है, तो लोधी वंश के संस, मतलब समकालीन थे अगर पूछ लिया जाए तो लोधी वंश के क्या थे, ये संस्थापक थे, मतलब कि समकालीन थे, ये आपको याद रखना है। तो क्या आंसर बनेगा? ऑप्शन नंबर ए भीमकर्ण इसका आंसर बन जाएगा। जितने भी आप लोग ऑप्शन नंबर क्या चूज़ कर रहे थे, ए चूज़ कर रहे थे, ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बताइएगा क्वेश्चन नंबर 26 का आंसर के लीजिए।
बरवा की लड़ाई में विजय के उपरांत भीमकर्ण ने बरवा के साथ साथ पलामू के किस क्षेत्र पर अधिकार कर लिया था? इसका आंसर बता दीजिएगा सभी कोई, आंसर क्या बनेगा? सभी की तरफ से इसका करेक्ट आंसर आना चाहिए। चलिए बहुत बढ़िया गाइस, ज़बरदस्त है। चलिए नेक्स्ट बता दीजिएगा इसका सही आंसर क्या बनेगा। ट्वेंटी सिक्स का सही आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए। चलिए आना शुरू हो गया। ऑप्शन नंबर बी टोरी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और टोरी कहाँ पर है गाइस? टोरी कहाँ पर है? तो आपको पता है ना कि टोरी लातेहार में है। और टोरी लातेहार चूल्हा पानी से ही क्या निकलती है बताइए? चूल्हा पानी से क्या निकलती है? टोरी लातेहार चूल्हा पानी से दामोदर नदी का उद्गम स्थल है। दामोदर नदी का उद्गम है। और दामोदर नदी के बारे में हमने कई बार बताया कि इसका टोटल झारखंड में डिस्टेंस 290 किलोमीटर है। ठीक है, टोरी लातेहार से निकलती है। इसे देव नदी, देखिए इसे किस किस नाम से जाना जाता है? तो इसे देव नदी के नाम से जाना जाता है। साथ ही साथ बंगाल का शोक कहा जाता है, बंगाल का शोक कहा जाता है। उसके बाद इसके अपवाह क्षेत्र की अगर बात करेगा तो अपवाह क्षेत्र होता है बारह हज़ार आठ सौ किलोमीटर स्क्वायर, किलोमीटर स्क्वायर अपवाह क्षेत्र। और बात करते हैं कि इसका टोटल डिस्टेंस कितना होता है तो पाँच सौ बानवे किलोमीटर होता है दामोदर नदी की अगर हम बात कर रहे हैं तो इन सारी चीज़ों को हमेशा याद रखना है। तो इसका आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। क्वेश्चन क्या था देखिए, बारवा की लड़ाई में विजय के उपरांत भीम कर्ण, जो कि पहली बार कर्ण की उपाधि राय के जगह पे किया था, के साथ साथ पलामू के किस क्षेत्र पर अधिकार किया था, तो टोरी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर करेंगे। चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का सही आंसर, ट्वेंटी सेवन का सॉरी, निम्नलिखित में से किस नागवंशी राजा ने भीम सागर का निर्माण कराया था? इसके बारे में कुछ देर पहले ही हमने बताया था और मैं चाहूँगा कि अगेन इसका आंसर सभी को आप लोग दीजिएगा। एक एक लाइक कर दीजिएगा इस, क्योंकि लाइक बिल्कुल आधा भी नहीं है, तो मैं चाहूँगा कि फटाफट से एक एक लाइक सभी को ईमानदारी से कर दीजिएगा, मुझे बोलना ना पड़े, ठीक है, ईमानदारी से, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है गाइस। एक मेहनत का प्रमाण बस इतना दीजिए कि एक एक लाइक आप लोग ईमानदारी से कर दीजिए। और अगर आप थोड़ा सा और ईमानदारी दिखाना चाहते हैं तो एक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है, एक शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए जो लाइक नहीं किए हैं। नए लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अभी तक लाइक नहीं बढ़ाएगा इस, मतलब जितना है उतना ही है, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा नए लोग, और जो पुराने हैं फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसका आंसर बता दीजिए, तो भीम कर्ण ही इसका आंसर बन जाएगा, जितने भी बी आंसर कर रहे हैं बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। So option number B is correct one. Bhim के, भीम कर्ण के बारे में बा, बात किया हमने कि इन्होंने भीम सागर का निर्माण करवाया था और बा, बारवा का युद्ध भी लड़ा गया था। और भीम कर्ण ने कहाँ पर राजधानी बना, बनाया था बताइए? खुखरा इन्होंने राजधानी बनाया था, ये आपको याद रखना है। छत्र कर्ण के बारे में हमने क्या बताया था कि छत्र कर्ण किसके समकालीन थे बताइए? तो ये लोधी वंश के संस्थापक, मतलब कि समकालीन थे, लोधी वंश के क्या थे? समकालीन थे, ये आपको याद रखना है। क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर बी, जितने भी कर रहे हैं बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। चलिए बहुत बढ़िया गाइस, नेक्स्ट बता दीजिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का सही आंसर ये लीजिए।
बारवा की लड़ाई में भीमकर्ण को निम्न में से किस देवी देवता की एक मूर्ति प्राप्त हुई थी? अभी हमने बताया था ना कि इन्होंने क्या किया कि रक्सेल वाले क्षेत्र में, रक्सेल के क्षेत्र में इन्होंने लूटपाट किया था और वहाँ पे वासुदेव राय की मूर्ति प्राप्त की थी। बताइए इसका आंसर क्या बनेगा? वासुदेव राय इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, यानी कि option number C is correct one. जितने भी सी आप लोग आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की। आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा कि निम्न में से नागवंशी, किस नागवंशी शासक ने खोखरा को अपनी राजधानी बनाया? खोखरा को राजधानी किसने बनाया, ये आपको आंसर बताना है और सभी को इसका आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। चलिए फटाफट से सभी को आंसर कर दीजिए क्या बनेगा, सभी की तरफ से इसका करेक्ट आंसर आना चाहिए। देखिए ऑप्शन नंबर अगर आप सी चूज़ कर रहे हैं तो बिल्कुल सही चूज़ कर रहे हैं, क्योंकि सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, भीमकर्ण। और भीमकर्ण के बारे में ऑलरेडी हमने बात किया है। थोड़ा सा रघुनाथ शाह के बारे में हम बात करते हैं क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। तो रघुनाथ शाह सबसे पहले याद रखिएगा कि ये औरंगजेब के समकालीन थे। ठीक है, औरंगजेब के समकालीन कौन थे? तो रघुनाथ शाह थे। पहले बात तो आप ये याद रखिए। दूसरी बात ये याद रखिए कि मदन मोहन, मदन मोहन है ना, मदन मोहन मंदिर का निर्माण बोड़ैया रांची में, बोड़ैया में है ना, बोड़ैया रांची में किसने करवाया था? तो ये रघुनाथ शाह ने करवाया था। बोड़ैया मंदिर का निर्माण करवाया था, मतलब कि मदन मोहन मालवीय मंदिर का। लेकिन जगन्नाथ मंदिर पूछेगा ना तो जगन्नाथ मंदिर एनी शाह करेंगे गाइस, एनी शाह जगन्नाथ मंदिर इसका आंसर करेंगे, जो कि कब किए थे? 1691 में किए थे। ठीक है, लेकिन रघुनाथ शाह की बात आएगी तो मदन मोहन मंदिर जो कि बोड़ैया रांची में स्थित है, इसका निर्माण इन्होंने करवाया था। ये आपको याद रखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। ठीक है, option number C is correct one. आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी की, सही आंसर बता दीजिएगा। निम्न में से किसके आक्रमण से बचने हेतु भीमकर्ण ने अपनी राजधानी को खुखरा स्थानांतरित किया था? इसका आंसर बता दीजिएगा, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने, और फटाफट से इसका आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। चलिए एक एक लाइक करते जाइएगा और आंसर बताते जाइएगा, लाइक करके और इसका आंसर बता दीजिए कि क्या बनेगा। थर्टी का सभी की तरफ से इसका आंसर आना चाहिए। चलिए थर्टी का आंसर आना बी, बी शुरू हो गया है, मुस्लिम आक्रमण। मुस्लिम आक्रमण इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी आप लोग बी आंसर कर रहे हैं, बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बहुत बढ़िया गाइस। चलिए नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का सही आंसर ये लीजिए आपके सामने है कि इनमें से कौन सा नागवंशी राजा लोधी वंश के समकालीन था। अभी हमने बताना कि लोधी वंश के समकालीन कौन थे, बताइए कौन थे। थर्टी वन का आंसर बता दीजिएगा, थर्टी वन का सही आंसर क्या हो जाएगा। तो देखिए लोधी वंश के समकालीन कौन कौन थे, तो एक तो प्रताप कर्ण भी थे, प्रताप कर्ण, ठीक है, उसके बाद क्षत्रकर्ण भी थे और विराट कर्ण भी थे।
ठीक है, ये सारे के सारे किसके समकालीन थे? तो लोदी वंश के समकालीन थे। तो ऑप्शन नंबर क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर डी बनेगा, राइट। ऑप्शन नंबर डी जितने भी आप लोग चूज़ कर रहे हैं, डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, चलिए एक बार ईमानदारी से लाइक कर दीजिएगा सभी कोई, ठीक है, लाइक कर दीजिएगा एक एक, क्योंकि लाइक बिल्कुल बढ़ नहीं रहा, जितना है उतना ही है। लाइक एक एक लाइक आपको करना होगा गाइस, बहुत मेहनत लगती है और मैं एक लाइक का लाइक का एक्सपेक्टेशन कर सकता हूँ। और नए लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पीडीएफ आपको क्लास के बाद मिल जाएगा। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए, टेलीग्राम का लिंक कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ है। ठीक है, चलिए आगे बताइएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का आंसर कि नागवंशी शासक प्रताप कर्ण के समय राज्य किसके विद्रोह से त्रस्त था? ये लीजिए, इसका आंसर बता दीजिएगा सभी कोई, क्या बनेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का आंसर। चलिए सभी को बता दीजिए थर्टी टू का आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर ए बनेगा, घटवार। ठीक है, घटवार इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी ऑप्शन नंबर ए चूज़ कर रहे हैं, घटवार या घटवाल कहिए इसको, ठीक है, घटवाल कह सकते हैं, घटवाल, सॉरी इसको क्या कह सकते हैं, घटवाल। ठीक है, घटवाल। तो आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर ए बनेगा, बिल्कुल ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और बताइएगा कि खरवार विद्रोह कब हुआ था गाइस? तो 1874 में खरवार विद्रोह हुआ था। ठीक है, भूमिज विद्रोह कब हुआ था ये आप फटाफट से कमेंट करके सभी को बता दीजिएगा, भूमिज विद्रोह कब हुआ था और पहाड़िया विद्रोह। ठीक है, नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का आंसर कि इनमें से कहाँ के राजा ने खुखरागढ़ की घेराबंदी करके प्रताप कर्ण को किले में बंदी बना दिया था? ठीक है, बंदी बना दिया था। इसका आंसर आप बता दीजिएगा क्या बनेगा, सभी की तरफ से इसका आंसर आना चाहिए। और थर्टी थ्री का आंसर बताइएगा। तमाड़ इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, जितने भी तमाड़ आप लोग आंसर कर रहे हैं, very good. Option number C इसका सही आंसर बन जाएगा। भूमिज विद्रोह कब हुआ था? 1831। अच्छा, 1831 में नहीं हुआ था गाइस, एग्जैक्ट डेट बताइए क्या होगा। खरवार विद्रोह, ठीक है। भूमिज विद्रोह का अभी तक आंसर नहीं आया है। भूमिज विद्रोह का 1833 आंसर आया है, क्या बात है। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का आंसर कि तमाड़ के राजा की बंदी से मुक्त होने में प्रतापकर्ण की मदद निम्न में से किसने की थी? चलिए इसका आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। सभी कोई थर्टी फोर का आंसर बता दीजिएगा। भूमिज विद्रोह अब जानते हैं गंगा नारायण के नेतृत्व में 1832 से 33 में हुआ था। ठीक है, याद रखिएगा 32 से 33 में हुआ था गंगा नारायण। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर तमाड़ विद्रोह का आंसर कर रही हैं साक्षी जी अठारह सौ बिरासी से, सॉरी सत्रह सौ बिरासी से अठारह सौ सात। ठीक है, ओके, आंसर बताइएगा इसका क्या बनेगा। सभी की तरफ से इसका आंसर आना चाहिए गाइस। चलिए बताइएगा।
चलिए थर्टी फोर का आंसर आना शुरू हो गया और बिल्कुल करेक्ट आंसर कर रहे हैं आप लोग। ऑप्शन नंबर ए यानी कि बाघदेव इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। So option number A is correct one, Bagdev, ठीक है, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर करेंगे। चलिए नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का आंसर ये रहा आपके सामने कि खरवार राजा ने प्रताप राय को मुक्त कराने के दौरान तमाड़ के राजा को पराजित किया था। इसके परिणाम स्वरूप बाघदेव को कौन सा क्षेत्र पुरस्कार के रूप में मिला था? ये लीजिए, अच्छा प्रश्न आपके सामने अगेन, और इसका आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए। Very very important question. Three five का आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। ऑप्शन नंबर डी बन जाएगा, यानी कि कर्णपुरा। जितने भी आप लोग आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। So option number D is correct one, ठीक है, कर्णपुरा इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। वेरी गुड। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का आंसर के नागवंशी राजा छत्रकर्ण के शासनकाल में कोराम्बे में किस भगवान की मूर्ति स्थापित की थी? अभी कुछ देर पहले ही हमने बताया था और इसका आंसर मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि सभी के तरफ से इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर आना, आना चाहिए। बताइए थर्टी सिक्स का सी हो जाएगा, विष्णु की मूर्ति, राइट, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी सी आप लोग आंसर कर रहे हैं वेरी गुड। नेक्स्ट बताइएगा थर्टी सेवन का आंसर, ये लीजिए। चैतन्य महाप्रभु ने झारखंड में निम्न में से किस अ, अ, किस स्थान पर मत का प्रचार प्रसार किया था? मतलब किस मत का प्रचार प्रसार किया था, किस मत का बताइए, शैव मत का, दोनों का या वैष्णव मत का? थर्टी सेवन का आंसर बता दीजिएगा, सभी की तरफ से आना चाहिए, बी हो जाएगा राइट। वैष्णव मत का इन्होंने प्रचार प्रसार किया था, किसने? तो याद रखिएगा चैतन्य महाप्रभु ने, चैतन्य महाप्रभु ने वैष्णव मत का प्रचार प्रसार किया था। That's very important one. So option number B इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा, राइट। नेक्स्ट बताइएगा कि राम शाह, राम शाह निम्न में से किसके समकालीन थे? किसके समकालीन थे, इसका आपको आंसर बता देना है, सभी को फटाफट से बता दीजिएगा। चलिए सभी को बता दीजिएगा किसके समकालीन थे। और अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया था, क्या क्या बताया था आपको बताइए। लोधी, लोधी वंश के स-, मतलब कि कौन कौन समकालीन थे बताइए, अभी कुछ देर पहले ही हमने बताया था, तो आपको याद होना चाहिए। एक तो हमने बताया था प्रतापकर्ण, उसके बाद छत्रकर्ण, ठीक है, ये दो नाम हमने बताया था, आपको याद होगा, ठीक है। इसके अलावा हम बात करते हैं तो जहांगीर के समकालीन कौन था बताइए, जहांगीर के समकालीन कौन था? तो जहांगीर के समकालीन था दुर्जन साल, दुर्जन शाह, दुर्जन शाह था वो जहांगीर के समकालीन था, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए तो इसका आंसर बताइएगा सभी को क्या बनेगा। आंसर आना शुरू हो गया है, क्या बात है। थर्टी एट का बिल्कुल करेक्ट आंसर आना शुरू हो गया, ऑप्शन नंबर सी यानी कि बहादुर शाह प्रथम इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जितने भी बहादुर शाह प्रथम आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। जितने भी ऑप्शन नंबर सी आप लोग चूज कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट बात करिएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन के आंसर की नागवंशी शासक यदुनाथ शाह निम्न में से किसके समकालीन थे? यदुनाथ शाह किसके समकालीन थे? आपको इसका आंसर बता देना है और सभी को इसका आंसर बता दीजिएगा क्या सही आंसर बनेगा। चलिए फटाफट से बता दीजिए। साथ ही साथ आप याद रखिएगा क्या याद रखना है। चलिए पहले आंसर बताइए, उसके बाद फिर हम आगे बात करते हैं नेक्स्ट, ठीक है। चलिए फटाफट से इसका आंसर बता दीजिएगा गाइस, सभी की तरफ से इसका करेक्ट आंसर आना चाहिए।
चलिए बताइए इसका सही आंसर क्या बनेगा। सभी की तरफ से इसका आंसर आना चाहिए। बिल्कुल करेक्ट आंसर आना शुरू हो गया। थर्टी नाइन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि फर्रुखसियर जितने भी आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। So option number A is correct one. चलिए सभी की तरफ से बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा है, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर करेंगे। और बताइएगा कि औरंगजेब के समकालीन कौन थे, बताइएगा औरंगजेब के समकालीन कौन थे। अभी कुछ देर पहले हमने बताया था, इसका आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए। औरंगजेब के समकालीन कौन थे, बताइए, सभी को आंसर बता दीजिए इसका, सभी को कमेंट करिए फटाफट से। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी के आंसर दीजिएगा कि निम्न में से किस मुगल सूबेदार द्वारा आक्रमण करने के बाद यदुनाथ शाह ने उसे एक लाख रुपए माल गुजारी देना स्वीकार किया था। इसका आंसर सभी को बता दीजिएगा क्या बनेगा। चलिए फटाफट से इसका आंसर बता दीजिए क्या बन जाएगा। फोर्टी का आंसर बिल्कुल आना शुरू हो गया, ऑप्शन नंबर ए यानी कि सर बुलंद खां, जितने भी आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, यानी कि सर बुलंद खां। ठीक है, ऑप्शन नंबर क्या बनेगा, सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। आगे बताइएगा औरंगजेब के समकालीन कौन थे। रघुनाथ शाह आंसर कर रहे हैं, रघुनाथ शाह, रघुनाथ शाह, सबकी तरफ से रघुनाथ शाह आंसर आ रहा है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं गाइस, नेक्स्ट बताइएगा रघुनाथ शाह, बिल्कुल रघुनाथ शाह जितने भी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, रघुनाथ शाह, रघुनाथ शाह ये औरंगजेब के समकालीन थे जिन्होंने किस तो मदन मोहन मंदिर का निर्माण करवाया था बोड़ैया रांची में। ठीक है, आपको ये ध्यान होगा और हमने बताया भी था। ठीक है, मदन मोहन मंदिर का निर्माण करवाया था रघुनाथ शाह ने और ये औरंगजेब के समकालीन थे। ठीक है, ठीक है, और चूटिया में याद रखिएगा कि एक राम सीता मंदिर भी है और जिसका निर्माण किसने करवाया था बताइए, हरि ब्रह्मचारी ने करवाया था। राम सीता या सीताराम मंदिर का निर्माण किसने करवाया था, तो याद रखिएगा हरि ब्रह्मचारी ने करवाया था। अब इसका आंसर बता दीजिएगा कि सर बुलंद खां के आक्रमण के बाद अपने राज्य को सुरक्षित करने हेतु यदुनाथ शाह ने अपनी राजधानी कहाँ हस्तांतरित की थी। फोर्टी वन का आंसर आना शुरू हो गया, बिल्कुल ए इसका सही आंसर हो जाएगा। जितने भी ए आंसर कर रहे हैं पालकोट इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, जितने भी पालकोट आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और पालकोट राजधानी किसने बनाई थी, तो यदुनाथ शाह ने बनाई थी, ये आपको याद रखना है। चूटिया राजधानी किसने बनाई थी अगर आपसे पूछ लें बताइए, चूटिया राजधानी बनाई थी प्रताप राय ने, प्रताप राय ने चूटिया राजधानी बनाई थी, ये आपको याद रखना है। पालकोट किसने राजधानी बनाई थी, तो ये याद रखना है आपको यदुनाथ शाह, यदुनाथ शाह। ठीक है, चलिए उसके बाद बात करते हैं कि दोईसा राजधानी किसने बनाई थी, तो दोईसा किसने बनाई थी, दुर्जन शाह, जो कि किसके समकालीन था, जहांगीर के समकालीन था। तो याद रखिएगा क्या आंसर हो जाएगा, दुर्जन। उसके बाद अगर पूछ ले कि रातूगढ़ राजधानी किसने बनाया था, तो उदयनाथ सहदेव, उदयनाथ सहदेव ने रातूगढ़ राजधानी बनाई थी। तो 41 का आंसर क्या बनेगा गाइस? 41 का आंसर ऑप्शन नंबर ए, जितने भी आंसर कर रहे थे पालकोट, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर था। So option number A is correct one, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर 42 का आंसर। देखिए पीडीएफ में आपको इसी तरीके से सारी चीज़ें लिखी हुई मिल जाएंगी, तो पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ज्वाइन करिएगा, पिन किया हुआ है कमेंट बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक, ठीक है, पिन किया हुआ, आप वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। अभी तक जो लाइक नहीं किए हैं एक बार लाइक कर दीजिएगा, और जो नए हैं एक बार फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिएगा बिना बोले, मुझे बोलने की आवश्यकता ना पड़े, एक बार लाइक और शेयर आप लोग फटाफट से कर लीजिएगा। नेक्स्ट बताइएगा कि शिवनाथ शाह के शासनकाल में निम्न में से किस मुगल सूबेदार ने आक्रमण किया था? ये लीजिए इसका आंसर बता दीजिएगा, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने। 42 का आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि फ़खरुद्दौला, फ़खरुद्दौला इसका आंसर हो जाएगा। जितने भी answer option number A choose कर रहे हैं, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर 43 का आंसर ये लीजिए कि फ़खरुद्दौला के आक्रमण के पश्चात शिवनाथ शाह ने कितने रुपए मालगुजारी देना स्वीकार किया था? ये लीजिए अच्छा प्रश्न आपके सामने, और इसका आंसर फटाफट से सभी को बता दीजिएगा क्या बनेगा। चलिए बहुत बढ़िया। सेशन कैसा लग रहा है गाइस एक बार फटाफट से बता दीजिएगा, और आज कितने लोग नए हैं ये भी बता दीजिएगा, ठीक है। चलिए लाइक करिएगा एक बार सेशन को ज़रूर, लाइक बढ़ नहीं रहा है। डी इसका सही आंसर हो जाएगा बारह हज़ार रुपये, राइट। ऑप्शन नंबर डी जितने भी आप लोग चूज़ कर रहे थे, ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। So option number D is correct one, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर बनेगा। चलिए बहुत बढ़िया गाइस। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 44 की, आंसर दीजिएगा किन में से कौन से नागवंशी शासक शिवनाथ शाह का उत्तराधिकारी था? ये लीजिए और इसका आंसर सभी को फटाफट से कर दीजिए क्या बनेगा। लाइक करिए सेशन को और फटाफट से बता दीजिए कि इसका आंसर क्या बनेगा। हाँ 44 का आंसर बताइएगा सभी कोई क्या बनेगा। बिल्कुल आंसर आना शुरू हो गया option number B, option number B, क्या बात है। तो ऑप्शन नंबर बी उदयनाथ सहदेव इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। जितने भी ऑप्शन नंबर क्या कर रहे हैं, ऑप्शन नंबर बी आप लोग सही आंसर कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा उसके बाद बताइएगा कि जगन्नाथ शाह ने या जगन्नाथ सहदेव ने राजधानी कहाँ बनाई थी? तो पालकोट भौरों ने बनाई थी, पालकोट भौरों, ठीक है, याद रखिएगा, या भौरा भी कहीं कहीं लिखा मिलेगा। यदुनाथ शाह की बात करते हैं तो यदुनाथ शाह ने अपनी राजधानी कहाँ पर बनाई थी बताइए? यदुनाथ शाह ने अभी तुरंत हमने बताया था पालकोट, पालकोट बनाई थी यदुनाथ शाह ने, और पालकोट भौरो बनाया था कौन? जगन्नाथ सहदेव ने, ठीक है। लेकिन इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर पी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा कि निम्न में से कौन सा नागवंशी शासक शिवनाथ शाह का उत्तराधिकारी बना था? तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर करेंगे उदयनाथ शाह, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव का आंसर, इसका आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा कि नागवंशी शासक उदयनाथ शाह निम्न में से किसके माध्यम से मुगल सूबेदार अलीवर्दी खां को माल गुजारी का भुगतान करता था? ये लीजिए, अच्छा प्रश्न आपके सामने अगेन, और इसका आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए। और फोर्टी फाइव का आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। बिल्कुल ए बनेगा, ठीक है, ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। जितने भी ए आंसर कर रहे हैं, यानी कि विष्णु सिंह आंसर कर रहे हैं, ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। पालकोट भौरो जगन्नाथ शाह थे, ठीक है। चलिए तो आंसर क्या बनेगा गाइस, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर बन जाएगा। जितने भी ए आंसर कर रहे हैं, ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताइएगा फोर्टी सिक्स का सही आंसर। ये लीजिए, उदयनाथ सिंह के शासन में विष्णु सिंह निम्न में से कहाँ का शासक था? कहाँ का शासक था? इसका आंसर फटाफट से सभी को करिए, क्या आंसर बनेगा? चलिए बताइएगा इसका आंसर फोर्टी सिक्स का। बिल्कुल बी इसका आंसर बन जाएगा। जितने भी रामगढ़ आंसर कर रहे हैं, Ramgarh is correct one, option number B इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा, ठीक है। बहुत बढ़िया गाइस। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन का सही आंसर। ये लीजिए, निम्न में से कौन सा शासक उदयनाथ शाह का उत्तराधिकारी था? उदयनाथ शाह का उत्तराधिकारी कौन था? आपको इसका आंसर बता देना है। उदयनाथ शाह का उत्तराधिकारी कौन था और उदयनाथ शाह ने राजधानी किसे बनाई थी? तो रातूगढ़ इन्होंने राजधानी बनाई थी, ये आप याद रख सकते हैं। लेकिन उत्तराधिकारी कौन था ये आपसे पूछा हुआ है। बिल्कुल ए आंसर हो जाएगा। जितने भी श्याम सुंदर शाह आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। So option number A should be correct answer. So option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, राइट। आगे बढ़िए और फोर्टी सेवन का आंसर बताइए। लीजिए, श्याम सुंदर शाह के शासन के दौरान मराठा युद्ध योद्धा भास्कर राव पंडित ने झारखंड के रास्ते कहाँ आक्रमण किया था? इसका आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। फोर्टी एट का आंसर बिल्कुल बताइए, सभी की तरफ से आंसर आना चाहिए और सभी को बिल्कुल करेक्ट आंसर कर भी रहे हैं। चलिए बहुत बढ़िया आंसर बताइएगा गाइस, फोर्टी एट का सही आंसर क्या बनेगा? फोर्टी एट का सही आंसर क्या बनेगा सभी को बताइए। बिल्कुल बी, बी के तरफ, सभी की तरफ से बी आंसर आ रहा है और बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है भी। बी बिल्कुल करेक्ट आंसर यानी कि Bengal is correct one, option number B, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन का आंसर ये रहा आपके सामने। जब मराठा योद्धा भास्कर राव पंडित ने झारखंड से होकर बंगाल पर आक्रमण किया था तब बंगाल का सूबेदार था कौन था? इसका आंसर बताना है। बंगाल का सूबेदार कौन था जब मराठा योद्धा भास्कर राव पंडित ने झारखंड से होकर बंगाल पर आक्रमण किया था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और फटाफट से इसका आंसर सभी की तरफ से आना शुरू होना चाहिए। फोर्टी नाइन का आंसर बता दीजिएगा सभी कोई। अलीवर्दी खां, क्या बात है, very good guys, option number D बनेगा, यानी कि अलीवर्दी खां जितने भी आंसर कर रहे थे ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। So option number D should be correct answer. Next है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, इसका आंसर बता दीजिएगा। भास्कर राव पंडित ने किस वर्ष झारखंड के रास्ते से होकर बंगाल पर आक्रमण किया था? ये लीजिए इसका आंसर फटाफट से सभी को बता दीजिए क्या बनेगा। चलिए सभी को इसका आंसर बता दीजिएगा गाइस क्या बन जाएगा, सभी को बताइएगा। फिफ्टी का सही आंसर बिल्कुल करेक्ट आंसर आना शुरू हो गया और सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जितने भी सी आप लोग आंसर कर रहे हैं, यानी कि 1742 जितने भी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। So option number C should be correct answer. Next बताइएगा क्वेश्चन नंबर 51 का आंसर, ये लीजिए आपके सामने कि रघुजी भोसले ने किस वर्ष बंगाल पर आक्रमण किया जिसकी शिकायत अलीवर्दी खान ने मराठा पेशवा बालाजी राव से की थी। ये लीजिए और इसका आंसर फटाफट से सभी कोई छाप दीजिए कमेंट बॉक्स में। 51 का आंसर बता दीजिएगा सभी को। बिल्कुल आंसर आना शुरू हो गया है option number D, option number D, option number D, क्या बात है। ऑप्शन नंबर डी अगेन इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि 1743 में, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर डी बनेगा। क्वेश्चन क्या था देखिए, रघुजी भोसले ने किस वर्ष बंगाल पर आक्रमण किया जिसकी शिकायत अलीवर्दी खान ने मराठा पेशवा की बाला से की थी। तो आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर बनेगा, यानी कि 1743 इसका सही आंसर है, ठीक है, सी ऑप्शन डी, ठीक है, ऑप्शन डी। आगे बढ़िए और बताइएगा 52 का आंसर, ये लीजिए। पेशवा बालाजी राव निम्न में से झारखंड के किस स्थान से होकर बंगाल गए थे? झारखंड के किस स्थान से होकर बंगाल गए थे? तो ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि झारखंड से होकर गुजरे थे, तो हम इसे इंपॉर्टेंट मार्क कर सकते हैं और आप आंसर बता सकते हैं 52 का। बिल्कुल सी आंसर हो जाएगा राजमहल, ठीक है, राजमहल यानी कि साहिबगंज वाला जो क्षेत्र है, ठीक है, संथाल परगना वाला क्षेत्र, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। टोटल कितना क्वेश्चन है? टोटल अभी आपको बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, देखते जाइए, हंड्रेड प्लस क्वेश्चन है, ठीक है, हंड्रेड प्लस क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट बताइएगा, तो इसका आंसर क्या आप करेंगे, ऑप्शन नंबर सी जितने भी आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बताइएगा 53 का आंसर की बंगाल पर आक्रमण करने के बाद रघुजी भोसले निम्न में से झारखंड के किस क्षेत्र से होकर अपने राज्य वापस लौट गए थे? इसका आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए और फटाफट से आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा 53 का। 53 का आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, मानभूम। मानभूम अभी वर्तमान में जो कि धनबाद वाला क्षेत्र है, धनबाद वर्तमान में है ना। तो ऑप्शन नंबर क्या करेंगे, ऑप्शन नंबर बी जितने भी आप सो आप लोग आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, बहुत महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन क्या था, देखिए क्वेश्चन था कि बंगाल पर आक्रमण करने के बाद रघुजी भोसले ने निम्न में से झारखंड के किस क्षेत्र से होकर वापस लौट गया था, तो मानभूम इसका करेक्ट आंसर करेंगे जितने भी आप लोग ऑप्शन नंबर। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 54 की सही आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। ये लीजिए, निम्न में से किस नागवंशी शासक का के समय जमींदारी प्रथा का उन्मूलन कर दिया गया था? ये लीजिए इसका आंसर बता दीजिएगा सभी कोई क्या बनेगा। किस नागवंशी शासक के समय जमींदारी प्रथा का उन्मूलन कर दिया गया था, हटा दिया गया था, खत्म कर दिया गया था? चलिए आंसर बी आना शुरू हो गया है, बिल्कुल शरणनाथ शाह इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, शरणनाथ शाह जितने भी आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। चले नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 55 की। इसका आंसर बताइएगा क्या बनेगा। ये लीजिए, निम्न में से आ, किसने अपने राजधानी को दोईसागढ़ से सतरंजी यानी स्वर्ण रेखा नदी के किनारे स्थानांतरित किया था? इसका आंसर बता दीजिएगा, किसने स्थानांतरित किया था? नागवंशी शासक। फटाफट से बता दीजिएगा 55 का आंसर। देखिए एक बार सारे के सारे राजधानियाँ पर रिवाइज कर लीजिए, राइट। देखिए सबसे पहले सुतियांबे राजधानी किसने बनाई थी? तो सुतियांबे राजधानी बनाई थी फनी मुकुट राय ने, फनी मुकुट राय ने, जिन्हें आदि पुरुष के नाम से जाना जाता है। उसके बाद दूसरे नंबर पे याद रखिएगा कि चूटिया राजधानी किसने बनाई थी? चूटिया राजधानी बनाई थी प्रताप राय ने, ठीक है, प्रताप राय ने राजधानी बनाई थी, ये आपको याद रखना है। उसके बाद फिर याद रखिएगा चूटिया से खुखरा कौन लाया था? तो खुखरा लाया था भीमकर्ण ने, जिसने भीम सागर की भी स्थापना की थी, मतलब कि निर्माण करवाया था, ठीक है। और बारवा का युद्ध भी इसी के समय हुआ था। उसके बाद फिर याद करिएगा तो दोईसा कौन बनाया था गाइस? दोईसा अगर आपसे पूछ रहे तब आंसर करेंगे दुर्जन साल, ठीक है, दुर्जन साल करेंगे। और सतरंजी अगर आपसे पूछ ले तो सतरंजी क्या हो जाएगा? एनी शाह हो जाएगा। और एनी शाह ने कब? तो सोलह सौ इक्यानवे ईस्वी में जगन्नाथ मंदिर का निर्माण करवाया था, ये हमने बताया है। अगर हम पालकोट की बात करेगा तो यदुनाथ सहदेव हो जाएगा, और पालकोट भौरों की बात करेगा तो जगन्नाथ सहदेव हो जाएगा। और रातूगढ़ जो कि अंतिम राजधानी थी, आंसर क्या बनेगा? रातूगढ़ उदयनाथ सहदेव ने। लेकिन आपसे यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है? आपसे पूछा हुआ है कि निम्न में से किसने अपनी राजधानी को दोईसागढ़ से सतरंजी यानी कि स्वर्ण रेखा नदी के किनारे स्थानांतरित किया था? तो इसका आंसर सभी को अब बता दीजिए, आप सभी को बता सकते हैं। फिफ्टी फाइव का आंसर बिल्कुल सी आंसर हो जाएगा, एनी शाह। एनी शाह इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसके बारे में हमने ऑलरेडी बात किया कि सोलह सौ इक्यानवे ईस्वी में इन्होंने जगन्नाथ मंदिर का निर्माण करवाया था। किसका? तो जगन्नाथ मंदिर का निर्माण करवाया था, जगन्नाथ मंदिर का, ठीक है। ऑप्शन क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। जितने भी आप लोग ऑप्शन नंबर सी चूज़ कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसका आंसर दीजिएगा। ये लीजिए फिफ्टी सिक्स का आंसर कि निम्न में से किस शासक ने हटिया बाजार को बसाया था? हटिया बाजार को किसने बसाया था? इसका फटाफट से बता दीजिएगा क्या बनेगा। चलिए फिफ्टी सिक्स का आंसर, फिफ्टी सिक्स का आंसर बता दीजिएगा। डी इसका अगेन आंसर बन जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, option number D Annie Shah. और एनी शाह ने राजधानी कौन सी बनाई थी? अभी तुरंत हमने बताया था, सतरंजी बनाई थी इन्होंने राजधानी, सतरंजी, सतरंजी राजधानी बनाई थी इन्होंने, और सोलह सौ इक्यानवे में जगन्नाथ मंदिर का निर्माण करवाया था, ठीक है। सारी चीज़ें याद हो गई, ऑप्शन डी इसका आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर 57 का आंसर कि नागवंशी की राजधानी व उसके संस्थापक के संदर्भ में कौन सा गलत है। अब इसका आंसर आप लोग बता सकते हैं कि कौन सा गलत हो जाएगा। तो देखिए सबसे पहला ऑप्शन देखिए कि सुप्तियांबे फनी मुकुट राय ने बिल्कुल सही है। उसके बाद देखिए दोईसा दुर्जन साल ने, ये भी बिल्कुल सही है। उसके बाद देखिए पालकोट, ये यदुनाथ शाह बिल्कुल सही हो जाएगा। और रातूगढ़ किसने बनाया था गाइस? उदयनाथ शाहदेव ने।
उदयनाथ शाहदेव ने रातूगढ़ राजधानी बनाई थी। तो आंसर क्या कर देंगे? ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर करेंगे, यानी कि डी जितने भी आप लोग आंसर कर रहे थे डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। So option number D is correct one. Next बताइए क्वेश्चन नंबर 58 का आंसर। छोटा नागपुर पर शासन करने वाले नागवंशी शासकों में कौन शामिल नहीं था? कौन शामिल नहीं था? अब बता दीजिएगा, छोटा नागपुर पर शासन करने वाले नागवंशों में कौन शामिल नहीं था? आपको इसका आंसर बता देना है। चलिए सभी को बताइएगा सही आंसर क्या बनेगा 58 का। क्या बात है, डी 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 सभी की तरफ से डी आंसर आ रहा है और डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर भी है। जितने भी डी आंसर कर रहे हैं डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि विक्रम कर्ण इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और तीनों के तीनों किसके? तो लोधी वंश के क्या थे? समकालीन थे, लोधी वंश के समकालीन थे, आपको याद रखना है समकालीन। ठीक है, क्या आंसर बनेगा? डी इसका आंसर बनेगा। और पीडीएफ के लिए, पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ है, ठीक है, टेलीग्राम का लिंक, आप वहां से ज्वाइन कर लीजिएगा, पीडीएफ आपको इसी फॉर्म में मिल जाएंगी। आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर बनेगा, जितने भी डी आप लोग आंसर कर रहे थे। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर 59 का आंसर कि पलामू में सबसे पहले किस क्षेत्रीय राजवंश ने शासन स्थापित किया था? पलामू में सबसे पहले बताइएगा इसका आंसर क्या बनेगा। सभी की तरफ से इसका करेक्ट आंसर आना चाहिए, सभी को बता दीजिएगा क्या आंसर बनेगा। चेरोवंश, चेरोवंश, क्या बात है। तो 59 का आंसर आना शुरू हो गया है, ऑप्शन नंबर सी रक्सेल वंश भी आंसर कर रहे हैं। आपको बताना है इसका सही आंसर क्या बनेगा। पलामू में सबसे पहले किस क्षेत्रीय राजवंश ने शासन स्थापित किया था? इसका आंसर आपको बताना है, सभी को बताइए। बिल्कुल सी, जितने भी आंसर कर रहे थे सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि रक्सेल वंश जितने भी आंसर कर रहे हैं आप लोगों में से बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखिए कौन कौन से शासक हुए हैं गाइस। एक तो सबसे पहले याद रखिएगा कि पलामू में, पलामू में चेरो, चेरो, पलामू में याद रखिएगा, पलामू में चेरो वंश की स्थापना किसने की थी बताइए? तो याद रखिएगा भगवत राय ने की थी, ठीक है, भगवत राय ने की थी, ये आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद आगे भी बात करेंगे, जैसे आप देख लीजिए महारत चेरो के बारे में बात करने वाले हैं, आगे हम बात करेंगे हालांकि, ठीक है। चलिए तो आंसर क्या बनेगा इसका? ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। और चेरो वंश की स्थापना किसने की थी? तब याद रखिएगा पलामू में किसने की थी बताइए? भगवत राय ने की थी, भगवत राय ने की थी, ठीक है, ओके। बी सी इसका आंसर बन जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 60 की तरफ, ये लीजिए। रक्सेल स्वयं को क्या मानते थे? जो रक्सेल थे वो स्वयं को क्या मानते थे? इसका आंसर सभी को बता देना है और सभी की तरफ से इसका करेक्ट आंसर आना चाहिए। स्वयं को क्या मानते थे? राजपूत मानते थे, एग्जैक्टली राजपूत मानते थे, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और जो रक्सेल की कितनी शाखाएं थी गाइस? तो दो शाखाएं थी। अगर आपसे पूछ ले कितनी शाखाएं थी, दो शाखाएं थी, एक तो देवगन और दूसरा क्या था बताइए? कुंडे, कुंडेलवा, ठीक है, एक तो देवगन था इनकी शाखा, और दूसरी शाखा कौन सी थी? तो कुंडेलवा इनकी शाखा थी, आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए क्या आंसर क्या बनेगा? राजपूत इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। जितने भी आप लोग ऑप्शन नंबर बी चूज कर रहे हैं, option number B is correct one, option number B इसका सही आंसर बनेगा। चलिए बहुत बढ़िया गाइस, नेक्स्ट बताइएगा 61 का सही आंसर ये रहा, ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर। रक्सेलो को मूलतः किस क्षेत्र में पलामू का आगमन हुआ था? ये लीजिए और इसका आंसर फटाफट से सभी को छाप दीजिए कमेंट बॉक्स में। 61 का आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। 61 का ऑप्शन नंबर सी बनेगा, बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, यानी कि राजपुताना क्षेत्र से, यानी ऑप्शन नंबर सी जितने भी आंसर कर रहे हैं आप लोग ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। So option number C is correct one, बहुत बढ़िया गाइस, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 62 की। बताइएगा कि रक्सेलों के शासन के समय पलामू में किस जनजाति की संख्या सर्वाधिक थी? ये लीजिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इसका आंसर तो आपको बताना है। देखिए रक्सेल के समय में आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा, एक तो कोरवा जनजाति, गोंड जनजाति और खरवार जनजाति आपको देखने को मिलेगा मुख्य रूप से। लेकिन सर्वाधिक अगर पूछेगा तब ये खरवार जनजाति हो जाएगा, खरवार जनजाति हो जाएगा। और आपको पता है ना कि खरवार विद्रोह कब हुआ था, खरवार विद्रोह कब हुआ था फटाफट से बताइए। तो 1874 में हुआ था, 1874 में। और फटाफट से ये बताइए कि खरवार विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था, ये सभी कोई कमेंट बॉक्स में छाप दीजिए कि खरवार विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था। आंसर क्या बनेगा गाइस, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, ऑप्शन नंबर सी। झारखंड में टोटल 32 जनजातियां हैं, जिसमें से 8 आदिम जनजातियां हैं गाइस। ठीक है, 8 आदिम जनजातियां हैं। 32वीं जनजाति कौन सी है, तो कोल जनजाति 32वीं जनजाति है, याद रखिएगा। 32वीं जनजाति अगर आपसे पूछे तो कौन सा हो जाएगा बोलिए, कोल जनजाति झारखंड की 32वीं जनजाति है, जिसको मान्यता कब मिला था बताइए, आठ जनवरी, आठ जनवरी 2003 को मान्यता मिली थी। और कंवर जनजाति जो है ना, कंवर जनजाति वो झारखंड की कौन सी, तो 31वीं जनजाति है जिसको मान्यता 8 जनवरी 2003 को मिली थी। सारी चीज़ें आपको याद हो गई होगी। भागीरथ मांझी सभी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल। खरवार आंदोलन भागीरथ मांझी, भागीरथ मांझी खरवार आंदोलन बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं 1874। और कौन सा मांझी, तो भागीरथ मांझी, भागीरथ मांझी। पीडीएफ मिल जाएगा जिसे आप क्या कर सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं बार बार। पीडीएफ के लिए टेली-, टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक दिया हुआ है, राइट। नेक्स्ट बताइएगा, निम्न में से किस वंश ने रक्सेल को अपदस्थ किया था, इसका आंसर बता दीजिएगा। 63 का सही आंसर क्या बनेगा, चले 63 का आंसर आप फटाफट करिए, क्या बनेगा, सी बनेगा, राइट, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि चेरो वंश ने। और अभी हमने बताया कि चेरो वंश की स्थापना किसने की थी बताइए, तो भागवत राय ने की थी। ठीक है, भगवत राय ने चेरो वंश की स्थापना की थी, ये आपको याद रखना है भगवत राय में, ठीक है। कहाँ पर किया था? तो पलामू में किया था चेरो वंश की स्थापना, स्थापना किया था भगवत राय ने, ये आपको याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर बनेगा। जितने भी सी आप लोग आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। So option number C is correct one. बहुत बढ़िया गाइस। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर 64 का आंसर ये लीजिए कि रक्सेलो के पलामू में शासन के समय खरवार जनजाति के शासक कौन थे? खरवार जनजाति के शासक कौन थे? आपको इसका आंसर बता देना है और इसका आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए। बताइएगा फटाफट से, सभी को बताइए 64 का आंसर बिल्कुल ए हो जाएगा, राइट, यानी कि प्रताप धवल थे। इसके बारे में हमने शुरुआत में ही बात किया था। देखिए क्या क्या याद रखना है रक्सेल से आपको कि पलामू में रक्सेल जो है ना, रक्सेल स्वयं को क्या कहते थे? स्वयं को कहते थे राजपूत। पहली बात तो आप ये याद रखिए कि स्वयं को ये क्या कहते थे? रक्सेल स्वयं को राजपूत कहते थे। उसके बाद याद रखिए कि इसके कितने रक्सेल के दो क्या थे, दो शाखाएं थीं। कौन कौन सी शाखाएं थीं? हमने बताया कि एक देवगन, एक देवगन शाखा थी और एक कौन सा था बताइए, आपको याद होना चाहिए, कुंडेलवा, ठीक है, कुंडेलवा। अभी तुरंत हमने बताया था कि देवगन और कुंडेलवा इनकी शाखाएं थी। और जनजातियां कौन कौन सी थी रक्सेल में प्रमुखता से? तो देखिए एक कोरवा जनजाति, गो गोंड जनजाति और खरवार जनजाति, जिसमें प्रमुखता से कौन सी जनजाति थी? तो खरवार जनजाति थी, खरवार जनजाति थी, ठीक है। चलिए, और शासक कौन था? तो प्रताप धवल था, प्रताप धवल इसका शासक था। तो अब आंसर क्या करेंगे? ऑप्शन नंबर ए, जितने भी आप लोग आंसर कर रहे हैं ऑप्शन ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। आगे बताइएगा 65 का आंसर, इसके बारे में हमने कई बार बताया, इसका आंसर अब आना शुरू हो जाना चाहिए कि चेरो वंश की स्थापना किसने की थी? चेरो वंश की स्थापना किसने की, की थी? अभी तुरंत हमने बताया था गाइस, और इसका आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए। चलिए बहुत बढ़िया, अब आंसर बताना शुरू करिए क्योंकि अभी इसके बारे में हमने बताया था। बिल्कुल आंसर आना शुरू हो गया है। भागवत राय जितने भी आंसर कर रहे हैं आप लोग, option number D should be correct answer, ठीक है, option number D should be correct answer, और सभी की तरफ से बिल्कुल करेक्ट आंसर आ भी रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। चलिए बहुत बढ़िया गाइस, अभी तुरंत हमने बताया भी था और अब बिल्कुल करेक्ट आंसर कर भी रहे हैं। वेरी गुड। आज का सेशन कैसा लग रहा है गाइस बताइएगा, आज का सेशन धमाकेदार लग रहा है या नहीं? फटाफट से एक बार कमेंट करिए सारे को। नेक्स्ट बताइएगा कि चेरो वंश की स्थापना कब की गई थी? चेरो वंश की स्थापना कब की गई थी? इसका आंसर आपको बताना है 66 का, बताइएगा। ऑप्शन नंबर बी बनेगा, बिल्कुल बी बनेगा, यानी कि 1572 जितने भी आंसर कर रहे हैं 1572 में इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो ऑप्शन नंबर क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। और हमने अभी बताया कि चेरो वंश की स्थापना किसने की थी, तो भगवत राय ने की थी, ये आपको याद रखना है, ठीक है।
भगवत राय ने चेरो वंश की स्थापना की थी पलामू में, ये आपको याद रखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण। तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जितने भी आप लोग बी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन की, इसका आंसर बताइएगा क्या बनेगा। ये लीजिए कि निम्नलिखित में से कौन सा चेरोवंशीय राजा बहादुर शाह, शाह जहाँ जहांदार शाह तथा फर्रुखसियर के समकालीन थे। ये लीजिए, ये अच्छा प्रश्न है, इसका आंसर फटाफट से सभी को करिएगा। क्या बनेगा कि निम्नलिखित में से कौन सा चेरोवंशीय राजा बहादुर शाह, जहांदार शाह तथा फर्रुखसियर के समकालीन थे। फटाफट से इसका आंसर करिए, क्या बनेगा सिक्सटी सेवन का, सिक्सटी सेवन का आंसर करिए क्या बनेगा। अच्छा और भी ऑप्शन अब देख लीजिए, अब बताइए इसका आंसर। तो साहेब राय जितने भी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। साहेब राय इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा बनेगा, ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट की, इसका आंसर बताइएगा क्या बनेगा। ये लीजिए, निम्नलिखित में साहेब राय का उत्तराधिकारी कौन था? साहेब राय का उत्तराधिकारी कौन था, इसका आंसर बताना है। तो सिक्सटी एट का सभी को आंसर बता दीजिएगा। जितने भी रणजीत राय आंसर कर रहे हैं, ऑप्शन नंबर सी जो आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। Option number C should be correct answer. जितने भी सी आंसर आप लोग कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए बहुत बढ़िया गाइस। फिर नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन की। देखिए गाइस, ऐसे ही वीडियोस के लिए क्या करते हैं लोग, पेड कोर्स अपना बेचते हैं। मेरा कोई भी पेड कोर्स नहीं है, मैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ये सारे के सारे वीडियोस आपको दे रहा हूँ कंटेंट के साथ में। सारे के सारे पीडीएफ्स आपको मिल जाते हैं, टाइम टू टाइम मिल जाते हैं, ठीक है। सारे के सारे पीडीएफ फ्री मिल रहे हैं और ये बिल्कुल पेड नहीं है, ये बिल्कुल फ्री है, ठीक है। तो आपसे एक उम्मीद मैं करता हूँ कि आप ज़रूर लाइक करिए, क्योंकि जितनी मेहनत मैं किया हूँ अगर आप लाइक भी नहीं करेंगे तो कैसे हो सकता है बताइए। लाइक करिएगा, जो नए लोग हैं वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आठ बजे शाम में हम लोग क्या करते हैं कि डिस्कस कर रहे होते हैं जैसे सी सीजल का ज़बरदस्त प्रैक्टिस सेट, ठीक है, जिसमें हम क्या क्या डिस्कस करते हैं बताइए, आपको याद होगा जीएस, झारखंड जीएस, साइंस और कंप्यूटर भी वहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। तो कंप्लीट पैकेज है अपने आप में, तो आप शाम में ज़रूर आया करिए, ठीक है, जो नहीं आते हैं। वैसे तो मुझे लग रहा है कि ज़्यादातर लोग आते हैं। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन का आंसर कि रणजीत राय के शासनकाल में बिहार का कौन सा मुगल सूबेदार पलामू आया था। ये लीजिए और इसका आंसर फटाफट से सभी को कर दीजिए, क्या आंसर बन जाएगा। चलिए सभी कोई फटाफट से बता दीजिए। और जो भी अभी तक लाइक नहीं किए हैं कि लाइक करके ही जाना है आपको, जाना भी है तो बताइए सिक्सटी नाइन का आंसर क्या बनेगा। ऑप्शन नंबर बी बनेगा। जितने भी बी आप लोग आंसर कर रहे हैं, यानी कि सर बुलंद खां, सर बुलंद खां इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। So option number B is correct one, option number B इसका सही आंसर बन जाएगा। आगे बताइएगा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी का आंसर ये लीजिए।
रणजीत राय ने मुगल सूबेदार सरबुलंद खां से निम्न में से किस क्षेत्र पर कब्जा किया था? ये लीजिएगा और इसका आंसर फटाफट से सभी को बता दीजिएगा क्या बनेगा सेवेंटी का। चलिए सभी को इसका सही आंसर देना है। सेवेंटी का सही आंसर क्या बनेगा? सेवेंटी का। चलिए आंसर आना शुरू हो गया। ऑप्शन नंबर सी टोरी क्षेत्र इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। टोरी क्षेत्र, टोरी क्षेत्र लातेहार, दामोदर नदी का उद्गम स्थल चूल्हा पानी। ठीक, ऑप्शन नंबर क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। जितने भी आप लोग सी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन की। टोरी परगना कब तक रंजीत राय के कब्जे में रहा? इसका आंसर फटाफट से कभी सभी को छाप दीजिए क्या बनेगा। टोरी परगना कब तक रणजीत राय के कब्जे में रहा, इसका आंसर आपको बताना है। और मैं चाहूँगा कि सभी की तरफ से इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर आना चाहिए सेवेंटी वन का। बिल्कुल डी जितने भी आंसर कर रहे हैं सत्रह सौ बाईस बिल्कुल करेक्ट आंसर है गाइस। सत्रह सौ बाईस जितने भी आप लोग आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर बनेगा। ठीक है, so option number D is correct one. जितने भी डी आंसर कर रहे थे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू की तरफ। ये लीजिए, अच्छा प्रश्न है। निम्न में से किसने रणजीत राय की हत्या करके पलामू राज्य पर कब्जा कर लिया था? ये लीजिए और इसका आंसर फटाफट से सभी को बता दीजिए कि क्या बनेगा। अच्छा प्रश्न है, इसका आंसर सभी को फटाफट से बता दीजिए क्या बनेगा। चलिए सभी को इसका आंसर बता दीजिएगा सेवेंटी टू का। बिल्कुल डी बन जाएगा, जितने भी डी आंसर कर रहे हैं डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर आएगा इस ऑप्शन नंबर डी, यानी कि Jai Krishna Rai. Option number D जितने भी आप लोग चूज कर रहे हैं डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। So option number D is correct one. ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री की। ये लीजिए आपके सामने है कि बिहार के किस सूबेदार ने सत्रह सौ तीस ईस्वी में पलामू के चोरे चेरो राजा जय कृष्ण राय से कर वसूल किया। ये लीजिए इसका आंसर सभी को बता दीजिएगा क्या बनेगा। चलिए सभी को बताइए सेवेंटी थ्री का आंसर। सेवेंटी थ्री का आंसर अगेन इसका डी आंसर बनेगा, यानी कि फर्रू फखरुद्दौला, फखरुद्दौला जितने भी आंसर कर रहे हैं option number D should be correct answer. ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। देखिए क्वेश्चन क्या था कि बिहार के किस सूबेदार ने, किस सूबेदार ने पलामू में चेरो राजा जयकृष्ण राय से कर वसूल किया था। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर बनेगा, जितने भी डी आप लोग आंसर कर रहे थे। आगे बताइएगा सेवेंटी फोर का सही आंसर, ये लीजिए। बिहार के सूबेदार फखरुद्दौला ने चेरो राजा जयकृष्ण राय से कितना रुपए सालाना कर वसूल किया करता था या वसूल किया था? इसका आंसर बता दीजिएगा सेवेंटी फोर का। सभी की तरफ से इसका आंसर आना चाहिए गाइस, और सभी को इसका आंसर दीजिएगा क्या बनेगा। सेवेंटी फोर का सही आंसर सभी को करिए क्या बनेगा। क्या बात है, सही आंसर आना शुरू हो गया। ऑप्शन डी भी आंसर कर रहे हैं, बी भी आंसर कर रहे हैं, सभी कोई आंसर कर रहे हैं, लेकिन इसका आंसर बी बनेगा, राइट। पाँच हज़ार रुपये जितने भी आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। So option number B should be correct answer, पाँच हज़ार रुपये। ठीक है, पाँच हज़ार रुपये। चलिए बहुत बढ़िया। आज का सेशन कैसा लग रहा है एक बार फटाफट से बताइए, और साथ ही साथ लाइक कर दीजिएगा। अभी तक आप लोग लाइक नहीं कर रहे हैं गाइस, लाइक नहीं कर रहे हैं, बहुत गलत बात है, लाइक कर दीजिएगा एक। नए लोग सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि अभी धमाकेदार वीडियोस आना बाकी है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव। सत्रह सौ तैंतीस में बिहार का सूबेदार बनने के बाद अलीवर्दी खान ने चेरो राजा से कितने रुपए सालाना मालगुजारी निर्धारित किया था? इसका आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। सभी को इसका आंसर बताइए क्या इसका आंसर बन जाएगा सेवेंटी फाइव का। सेवेंटी फाइव का ए आंसर बनेगा पाँच हज़ार रुपये, ठीक है। Option number A should be correct answer. So जितने भी ए आप लोग आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है गाइस। चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर कौन सा है, sixty seventy six number question है कि सत्रह सौ चालीस में बिहार के किस मुगल सूबेदार ने चेरो राजा जयकृष्ण राय पर पाँच हज़ार रुपये रुपये वार्षिक मालगुजारी का निर्धारण किया था? इसका आंसर बताइए क्या बनेगा, सभी की तरफ से इसका आंसर आना चाहिए। सॉरी सर लेट हो गए, कोई बात नहीं, लेट हो गए, समय पर आइए, आठ बजे डेली आ जाइए करिए, आठ बजे से लाइव क्लासेस शुरू हो जाती हैं एग्जैक्ट टाइम पे, बी पंक्चुअल, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट है सेवेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, है ना, ऑप्शन नंबर बी यानी कि जैनुद्दीन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी बी आप लोग आंसर कर रहे हैं बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, जैनुद्दीन खां। नेक्स्ट बताइएगा सेवेंटी सेवन का सही आंसर, ये लीजिए। चेरो राजा, चेरो राजाओं पर मुगलों की ओर से अंतिम आक्रमण करने वाला व्यक्ति कौन था? इसका आंसर बताइएगा। इसका आंसर सभी को फटाफट से कमेंट बॉक्स में छापिए, इसका सही आंसर क्या बनेगा सेवेंटी सेवन का। बिल्कुल बी अगेन इसका आंसर बन जाएगा गाइस, ऑप्शन नंबर बी यानी कि हिदायत खां, जितने भी आंसर कर रहे हैं option number B should be correct answer. तो बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, जितने भी बी आप लोग आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट है, राइट। नेक्स्ट बताइएगा सेवेंटी एट का सही आंसर कि चेरो राजाओं पर मुगली की ओर से अंतिम आक्रमण करने वाला हिदायत खां था, क्या था? इसका आंसर सभी कोई फटाफट से छापिए और इसका आंसर बता दीजिएगा क्या होगा। उठने में लेट हो गया, कोई नहीं गाइस, फटाफट से आंसर करिए सेवेंटी एट का क्या बनेगा। सेवेंटी एट का डी बन जाएगा, राइट, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर बन जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी यानी कि जैनुद्दीन खां का सैन्य अधिकारी। जितने भी डी आप लोग आंसर कर रहे हैं D should be correct answer और डी इसका सही आंसर है भी, ठीक, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। नेक्स्ट बताइएगा सेवेंटी नाइन का सही आंसर ये लीजिए और इसका आंसर बता दीजिएगा कि इनमें से कौन सा एक सिंह वंश का ग्रंथ है। सिंह वंश का कौन सा ग्रंथ है आपको बताना है, सिंहवंश का ग्रंथ बताना है कौन सा हो जाएगा। फटाफट से फटाफट से कमेंट करिए क्या बनेगा इसका सही आंसर सेवेंटी नाइन का। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि वंश प्रभा इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है, वंश प्रभा लेखन।
वंश प्रवाह लेखन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि जितने भी ऑप्शन नंबर सी आप लोग चूज कर रहे हैं, सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। So option number C should be correct answer, option number C. Next बताइएगा क्वेश्चन नंबर एटी का आंसर, ये लीजिए एटी नंबर क्वेश्चन का आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा कि सी वंश की पहली शाखा की स्थापना किस सदी में प्रारंभ की गई थी। सी वंश की पहली शाखा की स्थापना किस सदी में की गई थी, आपको आंसर बताना है। तो देखिए आठवीं शताब्दी में की गई थी, किसके द्वारा की गई थी अगर आपसे पूछ ले तब याद करिएगा इसका आंसर क्या करेंगे आप, तब आंसर करेंगे काशीनाथ सिंह, ठीक है, काशीनाथ सिंह। और बात करेंगे कि ये पहली शाखा थी, ये पहली शाखा थी जो कि काशीनाथ सिंह के द्वारा, खास काशीनाथ सिंह के द्वारा आठवीं शताब्दी में स्थापित की गई थी, ये आपको याद रखना है। वेरी गुड, ठीक है। वहीं पे अगर आपको पूछ ले कि दूसरी, अगर दूसरी पूछ ले कि दूसरी कब की गई थी तो बारह सौ पचास, बारह सौ पाँच ईस्वी में, ठीक है, बारह सौ पाँच ईस्वी में, ये आप याद रखिएगा, पहली बात तो ये। और किसने की थी अगर आपसे पूछे तो दर्प नारायण ने, ठीक है, दर्प नारायण ने की थी, ये याद रखिएगा। अभी आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा फिर, ठीक है। तो आंसर क्या करेंगे बताइए, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर करेंगे, जितने भी आप लोग डी आंसर कर रहे हैं, यानी कि D should be the correct answer, D इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आठवीं शताब्दी में किसके द्वारा, तो काशीनाथ सिंह के द्वारा, ठीक है, ये पहली शाखा स्थापित की गई थी काशीनाथ सिंह, सिंह के द्वारा आठवीं शताब्दी में। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर 81 का सही है कि, अ, सी वंश की पहली शाखा के संस्थापक थे, सी वंश के पहले शाखा के संस्थापक कौन थे, अभी तुरंत हमने बताया और इसका आंसर आपकी तरफ से आना चाहिए। बिल्कुल हमने बताया कि सी वंश की पहली जो शाखा है वो आठवीं शताब्दी में, ठीक है, आठवीं स-, स-, शताब्दी में जो कि पहली थी, पहली थी किसके द्वारा बताइए, तो काशीनाथ सिंह आंसर आना शुरू हो गया है, काशीनाथ सिंह इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जितने भी आंसर कर रहे हैं काशीनाथ सिंह इसका बिल्कुल सही आंसर है। और वहीं पे दूसरा अगर आपसे पूछ ले तो दूसरा कौन सा हो जाएगा बताइए, दूसरा कब, कब हो जाएगा, कब हो जाएगा पहले ये बात करते हैं, तो 1205 ईस्वी में होगा, पहले तो आप ये याद रखिएगा। और कौन है, दर्प नारायण, ठीक है, दर्प नारायण जो कि दूसरी शाखा के संस्थापक थे। इन सारी चीज़ों को हमेशा याद रखना है। पीडीएफ मिल जाएगा रिवीजन के लिए, so don't worry. Option number B should be correct answer, यानी कि काशीनाथ सिंह इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर 82 का आंसर, ये लीजिए। सी वंश की पहली शाखा में कितने राजाओं ने शासन किया था, किसने राजाओं ने शासन किया था, इसका आंसर आपको बताना है। 82 का आंसर बता दीजिए फटाफट से, क्या बात है। डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाए, यानी कि 13 राजाओं ने की थी, जिसके संस्थापक हमने बताया कौन थे बताइए, काशीनाथ सिंह थे। काशीनाथ सिंह जो कि पहले थे और 8वीं शताब्दी, याद रखिएगा 8वीं शताब्दी। और दूसरा हमने बताया, दूसरा दर्प नारायण, दूसरा दर्प नारायण। और कब? तो 1205 ईस्वी में, 1205 ईस्वी में, ठीक है। सारी चीज़ें क्लियर हो गई। तो ऑप्शन क्या बनेगा? Option number D should be correct answer. जितने भी डी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट बताइएगा इसका आंसर कि सिंह वंश की पहली शाखा का शासनकाल कब तक जारी रहा? कब तक जारी रहा मतलब कि पूछ रहा है कि स्टार्ट कब हुआ, बताइए स्टार्ट कब हुआ और जारी कब तक रहा। तो स्टार्ट हुआ था 8वीं शताब्दी में, ठीक है, और जारी कब तक रहा? तो 12वीं सदी तक, ठीक है, 12वीं सदी तक, 12वीं सदी एग्जैक्ट बात करेगा तो 1205 तक, 1205 तक। अभी हमने तुरंत बात किया था, तो आंसर क्या बनेगा बताइए? 83 का आंसर क्या बनेगा सभी को बताइएगा। 83 का डी इसका सही आंसर बन जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, इसको तेरहवीं कर लीजिए, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर बन जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। क्योंकि देखिए ना कि 1205 है तो तेरहवीं शुरू हो गया ना, 1205 मतलब तेरहवीं शुरू हो गया, तो option number D should be correct answer. और पहली शाखा के संस्थापक हमने किसके बारे में बताया बताइए? पहली शाखा के बारे में हमने किसके बारे में बात किया था? पहली शाखा, पहली शाखा 8वीं शताब्दी कौन थे? काशीनाथ सिंह, काशीनाथ। और दूसरा अगर आपसे पूछ ले तो दूसरा कब बताइए? तो 1205 में, यानी कि तेरहवीं सदी में, तेरहवीं सदी में किसने? तो दर्प नारायण, दर्प नारायण, ठीक है, आपको सारी चीज़ें याद हो गई होंगी। चलिए नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर 84 का आंसर ये रहा। सिंह वंश की दूसरी शाखा की स्थापना कब हुई थी? अभी हमने बताया ना कि पहली हुई थी 8वीं किसके द्वारा? तो काशीनाथ सिंह के द्वारा, और दूसरी हुई थी 1205 ईस्वी में किसके द्वारा? तो दर्प नारायण के द्वारा, दर्प नारायण के द्वारा। तो क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर बी बनेगा। ऑप्शन बी जितने भी आंसर कर रहे हैं option number B should be correct answer, option number B, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी जितने भी आप लोग आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है, option number B should be correct answer. Very good, सभी की तरफ से बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 85 की। इसका आंसर बता दीजिएगा कि सिंह वंश की दूसरी शाखा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? किसके द्वारा की गई थी आपको आंसर बताना है। तो पहली आपको याद हो गया ना, पहली पूछेगा तो काशीनाथ, और दूसरी पूछेगा तो क्या हो जाएगा? दर्प नारायण सिंह। दूसरा कौन सा हो जाएगा? दर्प नारायण सिंह, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी सी आप लोग आंसर कर रहे हैं, C should be correct answer, so C is correct one, option number C, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। और कब? दूसरी शाखा है ना, तो दूसरी शाखा 1205 ईस्वी में, 1205 ईस्वी में, और पहला 8वीं शताब्दी में। सारी चीज़ें क्लियर हो गई, तो option number C should be correct answer. C जितने भी आंसर कर रहे हैं करेक्ट है, ठीक है, वेरी गुड। नेक्स्ट बताइएगा सिंह वंश की दूसरी शाखा के दूसरे शासक कौन थे? दूसरे शासक कौन थे? अब इसका आंसर बता दीजिएगा, ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है। चलिए फटाफट से बताइए 86 का आंसर क्या बनेगा? बिल्कुल बी बन जाएगा, राइट, युधिष्ठिर। युधिष्ठिर इसका सही आंसर हो जाएगा। जितने भी आपसे आप लोग ऑप्शन नंबर बी चूज़ कर रहे हैं, option number B should be correct answer. So option number B इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अभी तक जो लाइक नहीं किया ना गाइस, थोड़ा सा कंबल से बाहर निकलिए, ठंड के दायरे से बढ़िए और लाइक करिए, नए लोग सब्सक्राइब करिए, ठीक है। और जो शेयर कर सकते हो शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि अभी पिक्चर बाकी है। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर 87, युधिष्ठिर ने सिंह वंश का शासन अपने हाथों में कब लिया था? ये लीजिए इसका आंसर बता दीजिएगा, कब लिया था? 87 का आंसर बता दीजिएगा, अपने हाथों में कब लिया था? तो बारह सौ बासठ इसका सही आंसर हो जाएगा। जितने भी आंसर कर रहे हैं बारह सौ बासठ इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। So option number B should be correct answer, option number B should be correct answer. जितने भी बी आप लोग आंसर कर रहे हैं, बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है, ओके। नेक्स्ट बताइएगा, ये लीजिए कि युधिष्ठिर के बाद सिंह वंश का शासक कौन बना था? ये लीजिए और इसका आंसर फटाफट से सभी को छाप दीजिए, क्या बनेगा? 88 का आंसर सी बनेगा, ठीक है, काशी राम सिंह। जितने भी आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी, सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। काशीनाथ सिंह इसका सही आंसर बनेगा, ठीक है, option number C should be correct answer. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 89 की। ये देखिए गाइस, पीडीएफ जो है ना, पीडीएफ आपको एकदम इसी फॉर्म में सारे के सारे लिखे हुए मिलेंगे, ठीक है, लिखे हुए मिलेंगे। तो टेलीग्राम जो ज्वाइन नहीं किया ना, तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक पिन किया हुआ है कमेंट बॉक्स में। आगे बताइए, काशीराम किसके समकालीन थे? किसके समकालीन थे या किसके समकालीन था? फटाफट से 89 का आंसर बता दीजिएगा सभी को, क्या बनेगा? बिल्कुल बी बनेगा, जितने भी बी कह रहे हैं। बहादुर शाह प्रथम, बहादुर शाह प्रथम इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। So option number B should be correct answer, option number B, ठीक है। चलिए आगे बताइएगा क्वेश्चन। अच्छा, जहांगीर के समकालीन कौन थे? अगर आपसे पूछ ले जहांगीर के समकालीन कौन थे, तब आंसर क्या करेंगे? जहांगीर के समकालीन दुर्जन शाह, ठीक है, दुर्जन, जहांगीर के समकालीन कौन हो जाएगा? दुर्जन शाह हो जाएगा, राइट, ओके। उसके बाद अगर औरंगजेब के समकालीन पूछेगा तब क्या हो जाएगा बताइए? रघुनाथ सिंह, रघुनाथ सिंह, रघुनाथ सिंह ने किस मंदिर का निर्माण करवाया था? तो मदन मोहन मंदिर का निर्माण करवाया था बोड़ैया रांची में, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। तो बी इसका सही आंसर बनेगा, जितने भी बी आप लोग आंसर कर रहे थे, B should be correct answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 90 का, इसका आंसर बता दीजिएगा कि काशीराम ने अपनी राजधानी किस स्थान पर बनाई थी? इसका आंसर फटाफट से सभी को कमेंट करिए और इसका आंसर बताइए क्या बनेगा 90 का सही आंसर।
नाइन्टी का पाटकोम इसका सही आंसर हो जाएगा। जितने भी सी आप लोग आंसर कर रहे हैं, C should be correct answer. So option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी सी आप लोग आंसर कर रहे हैं, वेरी गुड, बहुत बढ़िया है गाइस। आप लोग हंड्रेड लाइक पूरा कर दीजिए, ठीक है, सौ लाइक को पूरा कर दीजिए क्लास ख़त्म होने तक। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्टी वन का कि काशी राम सिंह के बाद सिंह वंश की गद्दी पर निम्न में से कौन आसीन हुआ था? कौन आसीन हुआ था, इसका आंसर आपको बताना है। तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में छापिए कि कौन आसीन हुआ था। काशी, हाँ बताइएगा फटाफट से कि काशी राम सिंह के बाद सिंह वंश की गद्दी पर निम्न में से कौन आसीन हुआ था। नाइन्टी वन का आंसर छापिए क्या होगा। नाइन्टी वन का आंसर आना शुरू हो गया, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल अच्युत सिंह जितने भी आंसर कर रहे हैं, option number B should be correct answer. Option number C इसका बिल्कुल सही आंसर है। जितने भी सी आप लोग आंसर कर रहे हैं वेरी गुड, बहुत बढ़िया guys. Option number C Achyut Singh बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन्टी टू का सही आंसर बताइएगा कि सिंह वंश की कुल देवी कौन थी? सिंह वंश की कुल देवी कौन सी थी? आपको इसका फटाफट से आंसर बता दीजिएगा। नाइन्टी का रॉन्ग बताएं, नाइन्टी का क्या होगा? नाइन्टी का आंसर क्या होगा बताइए। नाइन्टी का आंसर रॉन्ग है क्या? नाइन्टी का आंसर, नाइन्टी का आंसर सी है, सॉरी सॉरी सॉरी, नाइन्टी का आंसर ए हो जाएगा इस Porhat should be correct answer, ठीक है। पोरहाट इसका आंसर कर लीजिएगा, पोरहाट है ना, पोरहाट इसका आंसर हो जाएगा। नाइन्टी का पोरहाट हो जाएगा। Option number A should be correct answer, sorry very very sorry. चलिए तो अब बता दीजिएगा नाइन्टी टू का सही आंसर क्या बनेगा। पोरहाट उसका सही आंसर था गाइस। हाँ सिंह, हाँ सिंह वंश की कुल देवी कौन थी? नाइन्टी टू का आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। ऑप्शन नंबर बी बनेगा, यानी कि पौरी देवी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। जितने भी बी आप लोग आंसर कर रहे हैं, B should be correct answer. Porhat, हाँ पोरहाट उसका सही आंसर था, सॉरी फॉर that. चलिए बी इसका आंसर हो जाएगा, जितने भी आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सी वन से रिलेटेड थोड़ा सा तुरंत रिवाइज कर लीजिए कि आठवीं शताब्दी में किसने, तो काशीनाथ सिंह ने। उसके बाद तेरहवीं शताब्दी में बारह सौ पाँच ईस्वी में किसने, तो दर्प नारायण ने। इन सारी चीज़ों को आपको याद होना चाहिए। तो A should be correct answer, ठीक है। जितने भी बी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे बताइएगा कि सिंह वंश के किस राजा ने सिंह वंश की कुल देवी पौरी देवी की प्राण प्रतिष्ठा की गई थी। एकदम सीक्वेंस में लगातार एकदम, अ, क्या बोलते हैं सीरीज में सारे क्वेश्चन हैं, एक के बाद एक है, तो काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और फटाफट से इसका आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। अच्छा प्रश्न है गाइस, देख लीजिए सिंह वंश के, अ, किस राजा द्वारा सिंह वंश की कुल देवी पौरी देवी की प्राण प्रतिष्ठा की गई थी। आंसर सभी को छाप दीजिए कमेंट बॉक्स में। चलिए छापिए और इसका आंसर बता दीजिएगा नाइन्टी थ्री का आंसर क्या बनेगा। बिल्कुल सी बनेगा, अच्युत सिंह अगेन इसका आंसर हो जाएगा। Option number C should be correct answer. So जितने भी सी आप लोग आंसर कर रहे हैं सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बहुत बढ़िया, option number C is correct one. चलिए बहुत बढ़िया गाइस, नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फोर का आंसर ये लीजिए।
सिंह वंश के किस राजा को बनारस की तीर्थ यात्रा से लौटने के क्रम में एक मुसलमान द्वारा पकड़ लिया गया था तथा बाद में अपने बत्तीस अनुयायियों के साथ छोड़ दिया गया था? इसका आंसर बता दीजिएगा, आंसर क्या बनेगा? ये लीजिए, ऑप्शन आपके सामने है और प्रश्न भी आपके सामने है। 94 का आंसर बताइए क्या बनेगा। 94 का आंसर आना शुरू हो गया। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, यानी कि अर्जुन सिंह प्रथम। अर्जुन सिंह प्रथम should be correct answer, option number A इसका सही आंसर बन जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे आंसर दीजिएगा 95 का आंसर ये ये लीजिए। बनारस की तीर्थ यात्रा लौटने के क्रम में एक मुसलमान अर्जुन सिंह प्रथम को पकड़कर किस स्थान पर ले गया था? अर्जुन सिंह को पकड़कर किस स्थान पर ले गया था? इसका आपको आंसर बताना है। महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी, अर्जुन सिंह फर्स्ट। ठीक है, इसका आंसर बता दीजिएगा कि किस स्थान पर ले गया था अर्जुन सिंह प्रथम को। 95 का, 95 का बी बी कटक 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 बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जितने भी कटक आंसर कर रहे हैं option number B should be correct answer. ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। चलिए बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है गैस, बहुत बढ़िया। अमन सिंघानिया बिल्कुल करेक्ट आंसर कर रहे हैं, उड़ीसा, कटक उड़ीसा। ठीक है, option number B should be correct answer. जितने भी बी आंसर आप लोग कर रहे थे बिल्कुल करेक्ट आंसर है, राइट। ओके, नेक्स्ट बताइएगा 96 नंबर क्वेश्चन की अर्जुन सिंह प्रथम के बाद सिंह वंश का शासक कौन बना? सिंह वंश का शासक कौन बना अर्जुन सिंह के बाद? इसका आंसर फटाफट से कमेंट बॉक्स में छापिए और इसका आंसर बताइए क्या बनेगा। चलिए सभी को इसका आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। क्वेश्चन नंबर कौन सा, सिक्स नाइन्टी सिक्स का आंसर बताइएगा सभी को क्या बनेगा। नाइन्टी सिक्स का सी बन जाएगा। ठीक है, जगन्नाथ सिंह, जगन्नाथ सिंह द्वितीय जितने भी आंसर कर रहे हैं option number C should be correct answer. So option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जितने भी सी आप लोग आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, आगे बढ़ूँ, चलिए बढ़ता हूँ। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर 97 का आंसर कि जगन्नाथ सिंह द्वितीय सी वंश का शासक कब बना? सी वंश का शासक कब बना? इसका फटाफट से आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। चलिए सभी की तरफ से इसका आंसर आना चाहिए, क्या बनेगा सभी की तरफ से आंसर करिए क्या होगा, आंसर बताइए। What should be the correct answer. 97 का सही आंसर क्या होगा? 97 का ऑप्शन नंबर सी हो जाए, यानी कि तेरहवां, बिल्कुल तेरहवां जितने भी आंसर कर रहे हैं तेरहवां इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, option number C should be correct answer. जितने भी सी आप लोग आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और 98 नंबर क्वेश्चन बताइएगा क्या बनेगा। निम्न में से सी वंश के किस शासक ने उत्पीड़न से तंग आकर भूया जनजाति के लोगों ने विद्रोह कर दिया था? इसका आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। अच्छा प्रश्न है और इसका आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए। अच्छा प्रश्न है। देखिए, निम्न में से सी वंश के किस शासक के उत्पीड़न से तंग आकर भूया जनजाति के लोगों ने विद्रोह कर दिया था? इसका आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। सभी को इसका आंसर करिए, सभी की तरफ से इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर आना चाहिए। बताइए, सभी को इसका आंसर बताइए क्या बनेगा। चलिए फटाफट से बता दीजिएगा। 98 का सही आंसर आना शुरू हो गया, बिल्कुल सी इसका सही आंसर बन जाएगा। जितने भी सी आप लोग आंसर कर रहे हैं, जगन्नाथ सिंह द्वितीय, सो सगना जगन्नाथ सिंह द्वितीय should be correct answer. So option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Option number C should be correct answer, option number C. आगे बढ़ते हैं 99 नंबर क्वेश्चन, और 99 पे आउट नहीं होना है आपको, 99 पे करना है लाइक, ठीक है, आउट नहीं होना बल्कि लाइक करना है आपको। 99 का आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा कि सिंह वंश के किस राजा ने विक्रम सिंह को 12 गांवों को एक जागीर दिया जिसे सिंहभूम पीर कहा जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न और इसका आंसर फटाफट से सभी को छाप दीजिएगा क्या बनेगा। चलिए सभी को इसका आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा, सभी की तरफ से इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर आना चाहिए। चलिए बताइएगा इसका सही आंसर क्या बनेगा, सभी को छापिए। तो 99 का सही आंसर आना शुरू हो गया है बी। क्या बात है, अर्जुन सिंह द्वितीय जितने भी आंसर कर रहे थे option number B should be correct answer. B इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, जितने भी बी आप लोग आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है गाइस, ऑप्शन नंबर बी। चलिए बहुत बढ़िया, option number B B B सभी की तरफ से आ रहा है और बिल्कुल करेक्ट आंसर है भी। So option number B should be correct answer. Next बताइएगा क्वेश्चन नंबर हंड्रेड का, ये लीजिए। विक्रम सिंह था, विक्रम सिंह था क्या था, आप फटाफट से आंसर करिए और इसका आंसर छाप दीजिए कमेंट बॉक्स में क्या होगा। चलिए विक्रम सिंह था क्या था, फटाफट से कमेंट करिए, इसका आंसर बताइए क्या बनेगा। चलिए सभी को बताइएगा इस what should be the correct answer. चलिए हंड्रेड का सही आंसर आना शुरू हो गया, बिल्कुल सी इसका सही आंसर हो जाएगा अगेन, यानी कि अर्जुन सिंह द्वितीय की चाचा, ठीक है, option number C should be correct answer. जितने भी सी आप लोग आंसर कर रहे हैं सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, चाचा, हाँ चाचा जी सही आंसर हो जाएगा, option number C should be correct answer, चाचा, एग्जैक्टली। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर हंड्रेड एंड वन की, इसका आंसर बता दीजिएगा कि विक्रम सिंह ने सिंहभूम पीर का विस्तार करने के बाद इसकी राजधानी कहाँ स्थापित की थी। इसका आंसर बता दीजिएगा क्वेश्चन नंबर हंड्रेड एंड वन का सही आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए गाइस। हंड्रेड एंड वन का सही आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा, what should be correct answer one hundred and one B. क्या बात है, सरायकेला खरसावां जितने भी आंसर कर रहे हैं option number B should be correct answer and B इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, राइट। आगे बढ़ूँ, हंड्रेड एंड टू का आंसर बताइएगा, ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर। विक्रम सिंह ने इनमें से किस क्षेत्र पर कब्जा करके अपनी सीमा का विस्तार किया था, अपनी सीमा का विस्तार किया था, इसका आंसर फटाफट से टाइप करिए क्या बनेगा 102 का। देखिए कहाँ कहाँ विस्तार किया था, तो कांडो बिल्कुल, फिर बक्साई ये भी है, गंभरिया, ठीक है ये भी सही है, तो आंसर डी करेंगे, राइट, ऑप्शन डी जितने भी आप लोग कर रहे थे बिल्कुल करेक्ट आंसर कर रहे हैं, इसमें दो राय नहीं है। आज का सेशन कैसा लग रहा है गाइस, धमाकेदार सेशन आपको कैसा लग रहा है, क्या आपने लाइक कर लिया है? अगर हाँ तो आप क्या करिए, आप शेयर करिए, अगर आप शेयर कर लिए हैं तो नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है।
अब सौ लाइक फटाफट से पूरा कर दीजिएगा, सौ तो बनता है, सौ लाइक तो बनता है। आप लोग मिला जुला के जैसे भी हो सौ लाइक अभी फटाफट से क्लास एंड होने होने तक कर लीजिए। नेक्स्ट बताइएगा अर्जुन सिंह द्वितीय का उत्तराधिकारी कौन था? ये लीजिए, अच्छा प्रश्न है और इसका आंसर फटाफट से सभी को बता दीजिएगा। सर बहुत देर से शायरी नहीं आया है। अच्छा आप शायरी चाह रहे हैं, चलिए एक मैं शायरी आप लोग के लिए कह देता हूँ, ठीक है। चलो एक शायरी आप लोग के लिए, ठीक है। अपनी जमी अपनी आसमां बना लोगे, अपनी जमी अपनी आसमां बना लोगे, दिल से मेहनत करोगे तो ख्वाबों का जहाँ बना लोगे। अपनी जमी अपनी आसमां बना लोगे, दिल से मेहनत करोगे तो ख्वाबों का जहाँ बना लोगे। डर के रुके तो कहीं नहीं पहुँचोगे, लड़ के अगर चलते रहे तो उस खुदा को भी पालोगे, उस खुदा को भी पालोगे। अब आंसर बताइएगा क्वेश्चन नंबर 103 का सही आंसर क्या बनेगा। चलिए आंसर आना शुरू हो गया, ऑप्शन नंबर सी बन जाएगा अमर सिंह। जितने भी आंसर कर रहे हैं option number C should be correct answer. जितने भी सी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। Option number C Amar Singh, ठीक है। अर्जुन सिंह द्वितीय का उत्तराधिकारी कौन था? अमर सिंह था। ऑप्शन नंबर सी चूज करेंगे। आगे बताइएगा क्वेश्चन नंबर 104 का सही आंसर क्या बनेगा कि जगन्नाथ सिंह चतुर्थ के शासन में पोरहाट क्षेत्र में निम्न में से किस जनजाति के लोगों ने उपद्रव किया था? इसका आंसर बता दीजिएगा। इसका सही आंसर आपको बताना है क्या हो जाएगा। चलिए सभी की तरफ से इसका आंसर आना चाहिए गाइस, और इसका आंसर बताइएगा सभी कोई क्या बनेगा। 104 का सही आंसर आना शुरू हो गया। ऑप्शन नंबर ए हो और कोल जनजाति बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोल जनजाति जो कि झारखंड की कौन सी, तो झारखंड की कौन सी जनजाति है बोलिए? कोल जनजाति झारखंड की बत्तीसवीं जनजाति है जिसे मान्यता कब मिली थी जनजाति के रूप में, तो 8 जनवरी 2003 में इसको मान्यता मिली थी। हो जनजाति रिलेटेड क्या याद रख सकते हैं? हो जनजाति से, हो जनजाति झारखंड की चौथी सबसे बड़ी जनजाति है और इसके लिपि को बारंग चीती कहा जाता है, बारंग चीती कहा जाता है, चीती। और एक संथाल का तो आप लोग जानते हैं ओल चीकी कहा जाता है, ओल चीकी कहा जाता है संथाल जनजाति का। तो ऑप्शन क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर ए यानी कि हो एवं कोल, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी आप लोग ऑप्शन नंबर ए चूज कर रहे हैं option number A should be correct answer. Next बताइएगा क्वेश्चन नंबर 105 का आंसर कि क्या होगा। हो आदिवासियों के उपद्रव को नियंत्रित करने हेतु जगन्नाथ सिंह चतुर्थ ने निम्न में से कहाँ के राजा से मदद मांगी थी? ये लीजिए सारे ऑप्शन आपके सामने हैं और इसका आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। ये लीजिए 105 का आंसर आना शुरू हो गया। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर है, यानी कि छोटा नागपुर खास के नागवंशी राजा। Option number A should be correct answer. जितने भी आप लोग ऑप्शन नंबर ए चूज कर रहे हैं ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। So option number A is correct one. जितने भी ए आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है, राइट। ओके, 106 का सही आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा कि हो आदिवासियों के उपद्रव को नियंत्रित करने हेतु जयनाथ सिंह चतुर्थ ने किस नागवंशी राजा से मदद मांगी थी? ये लीजिए और इसका आंसर फटाफट से सभी को छाप दीजिए क्या बनेगा।
अब लाइक दूर नहीं है, बहुत नज़दीक पहुंच गया है, तो एक एक लाइक कर दीजिएगा दबा के। और जो नए लोग हैं गाइस, नए लोग हैं अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कौन कौन से नए लोग हैं एक बार फटाफट से कमेंट करिएगा। तो जितने भी नए लोग हैं वो नए लोग जो पहली बार इस सेशन को देख रहे हैं कमेंट करके बताइएगा और बताइएगा किस डिस्ट्रिक्ट से हैं आप। नए लोग बताइएगा किस डिस्ट्रिक्ट से हैं और क्या आप पहली बार सेशन देख रहे हैं, बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 106 का सही आंसर कि हो आदिवासियों के उपद्रव को नियंत्रित करने हेतु जगन्नाथ सिंह चतुर्थ ने किस नागवंशी राजा से मदद मांगी थी? आंसर बताइएगा 106 का सही आंसर क्या बनेगा? Option number A, option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, दर्पनाथ सिंह। दर्पनाथ सिंह जो कि क्या था बताइए, आपको याद है ना? दर्पनाथ सिंह जो कि दूसरे शिव वंश के दूसरे शाखा के संस्थापक थे, ठीक है। और काशीनाथ सिंह ये पहले शाखा के संस्थापक थे और दूसरे ये कब थे? 1205 ईस्वी में और पहले 8वीं शताब्दी में। तो आपको सारी चीज़ें याद हो गई होंगी। Option A should be correct answer. जितने भी आप लोग ऑप्शन नंबर ए चूज़ कर रहे हैं, ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इसी फॉर्म में आपको सारे के सारे पीडीएफ मिल जाएंगे। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ज्वाइन करिए, लिंक आपका कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ है, कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ है, वहाँ से आप ज्वाइन करिएगा, राइट। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं कि सिंहभूम क्षेत्र में अंग्रेजों के पहली बार प्रवेश कब हुआ था। बहुत बार ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है और इस बार जेपीएससी में भी काफ़ी विवादास्पद रहा था। इसका आंसर बता दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 107 का सही आंसर क्या बनेगा? Option number B should be correct answer, B, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में। सत्रह सौ सड़सठ जितने भी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। Option number B should be correct answer. जितने भी बी आप लोग आंसर कर रहे हैं बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, राइट। ओके, नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर 108 का सही आंसर ये लीजिए कि सिंहभूम क्षेत्र में अंग्रेजों का प्रवेश हुआ, बताइएगा कहाँ से हुआ है। 78 का, सॉरी 108 का सही आंसर बता दीजिएगा, सही आंसर क्या बनेगा 78 का, हाँ सॉरी 108 का, sorry sorry option number C should be correct answer, यानी कि जगन्नाथ सिंह चतुर्थ द्वारा हो और कोल लड़ाकों को पराजित करने हेतु अंग्रेजों से मदद मांगने के बाद, हमने अभी थोड़ी देर पहले बताया था गाइस। तो आंसर क्या बनेगा? Option number C should be correct answer. जितने भी सी आप लोग आंसर कर रहे हैं सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, इसका आंसर बताइएगा 109 का सही आंसर ये लीजिए। इनमें से किसने मानभूम के मानवंश के बारे में जानकारी प्राप्त होती है? कहाँ से जानकारी प्राप्त होती है? इसका आंसर आपको बताना है। 109 का सही आंसर क्या बनेगा? 109 का आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा? देखिए पहला देखिए 8वीं सदी तक दूध पानी शिलालेख बिल्कुल सही है। उसके बाद देखिए 8वीं सदी का गोविंदपुर शिलालेख ये भी बिल्कुल सही है। मानभूम के मानभूम वंश के बारे में कहाँ से पता चलता है? तो उपरोक्त दोनों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी आप लोग ऑप्शन नंबर सी चूज़ कर रहे हैं option number C should be correct answer, option number C इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए एक शायरी हो जाए।
खोल दे पंख मेरे कहता है परिंदा, खोल दे पंख मेरे कहता है परिंदा, अभी और उड़ान बाकी है। खोल दे पंख मेरे कहता है परिंदा, अभी और उड़ान बाकी है। जमी नहीं है मंजिल मेरी, जमी नहीं है मंजिल मेरी, अभी पूरा आसमान बाकी है। आंसर क्या बनेगा बताइए? C should be correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं और 110 नंबर क्वेश्चन का आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। ये लीजिए आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। चौदहवीं सदी का गोविंदपुर शिलालेख का निर्माण किसने किया था? इसका आंसर बता दीजिएगा सभी को फटाफट से, इसका आंसर क्या बनेगा। सभी की तरफ से इसका करेक्ट आंसर आना चाहिए गाइस, मैं चाहूँगा इसका आंसर सभी को दीजिए। 110 का सही आंसर क्या बात है, ऑप्शन नंबर बी यानी कि कवि Vidyadhar should be correct answer. Option number B जितने भी आप लोग चूज कर रहे हैं, option number B is correct one, option number B. चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 111, मानभूम के राजाओं के अत्याचार के कारण निम्न में से कौन सा आंदोलन 10वीं सदी में उभरा था? ये लीजिए और इसका आंसर फटाफट से कमेंट बॉक्स में छापिए, इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, चलिए इसका आंसर बता दीजिएगा। 111 का सही आंसर कि मानभूम के राजाओं के अत्याचार के कारण निम्न में से कौन सा आंदोलन 10वीं सदी में उभरा था। 111 का आंसर बिल्कुल बी आंसर हो जाएगा, यानी कि भूमिज स्वराज्य आंदोलन। भूमिज स्वराज आंदोलन से भी correct answer. So option number B जितने भी आप लोग आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर 112 का सही आंसर। ये लीजिए, निम्न में से किस जनजाति ने मानवंश के राजाओं के अत्याचार के कारण मानभूम को छोड़कर पंचेत को अपना आश्रय बना लिया था? इसका आंसर सभी की तरफ से आंसर आना चाहिए और इसका आंसर सभी को दीजिएगा क्या बनेगा। चलिए 112 का सही आंसर क्या बनेगा? डी बनेगा। ठीक है, कंवर जनजाति, कंवर जनजाति बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। जितने भी ऑप्शन नंबर डी चूज कर रहे हैं, कंवर जनजाति झारखंड की इकतीसवीं जनजाति है और इसे मान्यता कब मिली थी? तो याद रखिएगा आठ जनवरी, आठ जनवरी 2003 को इसको जनजाति के रूप में मान्यता मिली थी। ठीक है, उरांव जनजाति झारखंड की सबसे दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है उरांव जनजाति। पहली है संथाल जनजाति, दूसरी है उरांव जनजाति, तीसरी है मुंडा जनजाति और चौथा है हो जनजाति। ठीक है, आपको ये सारी चीज़ें पता है। तो आंसर क्या बनेगा? Option number D should be correct answer. जितने भी डी आंसर कर रहे हैं कंवर जनजाति, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बताइएगा 130 का आंसर, रामगढ़ राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? अब लीजिए, ये अच्छा प्रश्न है, यहाँ से आपको बहुत बहुत इंपॉर्टेंट मार्क कर सकते हैं और इसका आंसर आप बता सकते हैं कि रामगढ़ राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई थी। अब देखिए, इससे रिलेटेड सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको एक साथ बता देता हूँ, क्योंकि यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। ठीक है, चलिए फटाफट से बता दीजिए रामगढ़ राज्य की स्थापना किसने की थी। तो देखिए, अगर हम रामगढ़ राज्य की स्थापना के बारे में बात करते हैं तो देखिए किसने की थी रामगढ़ राज्य की स्थापना। सबसे पहले याद रखिए कि बागदेव सिंह ने की थी, बागदेव सिंह ने की थी, पहली बात तो ये याद रखिए। दूसरी बात आप ये याद रखिए कब की गई थी, तो 1368 में की गई थी, ये याद रखिएगा। उसके बाद और भी क्या क्या याद रखना है आपको, इसके राजधानी, राजधानी हम बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि राजधानी यहाँ से आपको देखने को मिलेगा। तो सारे के रा, सारे राजधानी एक बार हम देख लेते हैं सारे के सारे। देखिए सबसे पहले सीसिया है ना, सीसिया राजधानी किसने बनाया था अगर आपसे पूछ ले, सीसिया राजधानी किसने बनाया था तो ये बाघदेव सिंह हो जाएगा, बाघदेव, ठीक है, बाघदेव ने सीसिया राजधानी बनाया था। उसके बाद फिर बात करते हैं उर्दा, उर्दा किसने राजधानी बनाया था, उर्दा अगर आपसे पूछ ले तो ये भी बाघदेव सिंह ने बनाया था। उसके बाद फिर बात करेगा तो बादम, बादम राजधानी किसने बनाया था अगर आपसे पूछ ले तो बादम राजधानी बनाया था हेमंत ने, हेमंत सिंह ने, ठीक, हेमंत सिंह ने बनाया था बादम, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा और आगे बढ़ते हैं तो आपको रामगढ़ याद रखना है कि रामगढ़ किसने बनाई थी राजधानी, तो रामगढ़ बनाई थी दलेल सिंह ने, ठीक है, दलेल सिंह ने बनाया था, दलेल सिंह, ठीक है। उसके बाद अगर आपसे पूछ ले कि इचाक की, इचाक राजधानी किसने बनाई थी अगर आपसे पूछे तब आंसर क्या करेंगे, इचाक राजधानी तेज सिंह ने बनाई थी, तेज सिंह ने इचाक राजधानी बनाई थी। और इसके बाद लास्ट अगर आपसे पूछ ले कि आप पद्मा राजधानी किसने बनाई थी, पद्मा, तो याद रखिएगा पद्मा राजधानी किसने बनाई थी बताइए, कोई भी बता सकते हैं आप लोग, ब्रह्मदेव नारायण ने, ठीक है, ब्रह्मदेव नारायण ने क्या बनाई थी, तो पद्मा राजधानी बनाई थी। ये आपको आंसर करना है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन आंसर क्या था, देखिए थर्टीन नंबर क्वेश्चन था रामगढ़ राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई, तो रामगढ़ राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई बताइए, एक सौ तेरह का आंसर, हाँ क्या बात है, ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी इसका बाघदेव सिंह, अभी तुरंत हमने बताया था कब, तो थर्टीन सिक्सटी एट में, ये याद रखिएगा, ठीक है, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा जितने भी सी आंसर कर रहे हैं। आगे बढ़ेगा इस, आगे बढ़ते हैं, बताइएगा क्वेश्चन नंबर एक सौ चौदह का सही आंसर ये लीजिए आपके सामने है कि रामगढ़ राज्य की स्थापना कब की गई थी। अभी कुछ देर पहले ही हमने बताया कि रामगढ़ राज्य की स्थापना कब की गई थी। एक सौ चौदह का फटाफट से आंसर बता दीजिएगा, किसके द्वारा की गई थी, किसके द्वारा की गई थी पूछेगा रामगढ़ राज्य की स्थापना, तो याद रखिएगा बाघदेव सिंह के द्वारा की गई थी, बाघदेव सिंह के द्वारा, ठीक है। पहले बात तो ये आपको याद रखना है। दूसरी चीज़ आपको क्या याद रखना है कि नाइनटीन, सॉरी नाइनटीन नहीं बल्कि थर्टीन है ना, कब की गई थी, थर्टीन सिक्सटी एट में। आंसर क्या बनेगा बताइए, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा। जितने भी सी आंसर कर रहे हैं C should be correct answer, option number C, ठीक है। सारी चीज़ें क्लियर हो गई, चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 115, इसका आंसर बताइएगा कि रामगढ़ राज्य की स्थापना से पूर्व बाघदेव सिंह निम्न में से किस वंश के दरबार में थे। ये लीजिए, अच्छा प्रश्न आपके सामने आ गया है और इसका आंसर फटाफट से कमेंट बॉक्स में छापिए, क्या आंसर बनेगा, सभी को छापिए, बताइए 115 का सही आंसर। 115 का आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा बताइए, 115 का सभी को बताइए क्या बनेगा, डी बनेगा, राइट। नागवंश इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी आप लोग ऑप्शन नंबर डी चूज कर रहे हैं, option number D should be correct answer, so option number D is correct one. चलिए बहुत बढ़िया।
बागदेव होगा, बागदेव होगा किसका? हाँ तो बागदेव तो मैंने बताया ही। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 116 का आंसर बताइएगा कि रामगढ़ राज्य की स्थापना से पूर्व बागदेव सिंह ने इनमें से किस क्षेत्र के स्थानीय राजा को पराजित करके उस क्षेत्र पर अधिकार कर लिया था? ये लीजिए और इसका आंसर बता दीजिएगा। और अभी तक सेशन कैसा लग रहा है गाइस? बहुत ज़बरदस्त एनर्जी लगती है, बहुत ज़बरदस्त, ठीक है। और मैं चाहूँगा कि आप लोग एक एक, एक बार लाइक कर दिए और thank you so much everyone, आपने लाइक किया क्योंकि हंड्रेड जो है ना लाइक कंप्लीट हो चुका है। Very good, thank you so much everyone, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बताइएगा 116 का सही आंसर कि रामगढ़ राज्य की स्थापना से पूर्व बागदेव सिंह ने इनमें से किस क्षेत्र के अधीन राज्य को पराजित कर उस क्षेत्र पर अधिकार किया था? 116 का सही आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। क्या बात है, option number B should be correct answer, option number B Karnapura जितने भी आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है गाइस। जितने भी बी आप लोग आंसर कर रहे हैं बी इज़ करेक्ट वन, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बताइएगा इसका आंसर क्या बनेगा। इनमें से किस राजा के शासनकाल में रामगढ़ राज्य का सर्वाधिक उत्कर्ष हुआ था? ये लीजिए और इसका आंसर फटाफट से सभी को बताइए क्या बनेगा। 117 का, 117 का सी बनेगा दलेल सिंह, ठीक है। दलेल सिंह इसका करेक्ट आंसर बनेगा। और दलेल सिंह अपनी राजधानी कहाँ पर बनाया था बताइए? रामगढ़ बनाया था। आपको पता पता है ना कि रामगढ़ दलेल सिंह राजधानी बनाया था। बागदेव सिंह कहाँ पर राजधानी बनाया था बताइए, कोई भी बता सकते हैं। बागदेव सिंह कहाँ पर राजधानी बनाया था? तो सीसिया बनाया था, ये आपको याद रखना है। और हेमंत सिंह पूछेगा तो हेमंत बाबा, हेमंत किसके किया था? तो हेमंत को बादाम खाने की ज़रूरत है, बादाम हो जाएगा, बादाम हो जाएगा। और तेज सिंह किसका हो जाएगा? इचाक हो जाएगा, इचाक, ठीक है, इचाक हो जाएगा। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 117 का सही आंसर क्या बनेगा बताइए। 117 का आंसर ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर था, जितने भी दलेल सिंह कर रहे थे option number C is correct one, option number C. आगे बढ़ते हैं और आगे आंसर बता दीजिएगा। ये लीजिए 118 का आंसर कि दलेल सिंह ने रामगढ़ राज्य पर शासन किया था। कब किया था दलेल सिंह ने? इसका आंसर बता दीजिएगा। दलेल सिंह ने रामगढ़ राज्य की स्थापना की थी, ठीक है। चलिए इसका आंसर बता दीजिएगा कब किया था। 118 का ऑप्शन बी सभी आंसर कर रहे हैं और बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है 1660 से 1720, ठीक है। 1660 से 1720 इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जितने भी आप लोग ऑप्शन नंबर बी चूज़ कर रहे हैं option number B should be correct answer, so option number B इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बताइएगा 119 नंबर क्वेश्चन सही आंसर क्या होगा। दलेल सिंह ने छह राज्य के किस राजा की हत्या करके उसके विभिन्न क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया था? इसका आंसर सभी को फटाफट से छापिए कमेंट बॉक्स में और इसका आंसर बताइए क्या इसका सही आंसर बनेगा। सभी की तरफ से बना आना चाहिए। 119 का सही आंसर क्या बनेगा? चलिए 119 का ऑप्शन नंबर बी बनेगा, यानी कि मगर सिंह इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी ऑप्शन नंबर बी आप लोग चूज कर रहे हैं option number B should be correct answer, so option number B इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
चलिए बहुत बढ़िया गाइस, आप लोग के धैर्य को मैं दाद देता हूँ कि अभी तक आप हमारे साथ बने हुए हैं। Very good and thank you so much. Next है, दलेल सिंह ने किस वर्ष छः राज्य के राजा मगर सिंह की हत्या कर दी थी? इसका आंसर बताइएगा सभी कोई, इसका आंसर क्या बनेगा। और बार हम बार बता रहे हैं कि दलेल सिंह ने कहाँ पर रामगढ़ राजधानी बनाई थी, रामगढ़, ठीक है, अब तक आपको याद होना चाहिए। और 120 का आंसर बता दीजिएगा, ए बनेगा, यानी कि 1718 जितने भी आंसर कर रहे हैं A should be correct answer, ठीक है, 1718 जितने भी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं और बताइएगा 121 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर ये लीजिए। दलेल सिंह के बाद रामगढ़ राज्य का शासक कौन बना था? दलेल सिंह के बाद रामगढ़ राज्य का शासक कौन बना था? इसका आंसर बताना है 121 का आंसर ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल विष्णु सिंह जितने भी आंसर कर रहे हैं option number B should be correct answer, option number B, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। बताइएगा कि हेमंत सिंह ने कहाँ पर राजधानी बनाई थी? बादम, है ना। उसके बाद अगर पूछ ले कि तेज सिंह ने राजधानी कहाँ बनाई थी, तब आंसर क्या करेंगे? इचाक। और सबसे अंतिम राजधानी पद्मा किसने बनाई थी? तो ब्रह्मदेव नारायण ने बनाई थी। आगे बताइएगा, भास्कर राव के नेतृत्व में मराठों ने रामगढ़ के राजा विष्णु सिंह पर किस वर्ष आक्रमण किया था? ये लीजिए 122 का आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। बिल्कुल सी आंसर बन जाएगा, यानी कि सत्रह सौ सैंतालीस इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सत्रह सौ सैंतालीस जितने भी आप लोग आंसर कर रहे हैं very good, option number C should be correct answer. जितने भी सी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है, option number C is correct one. चलिए बहुत बढ़िया गाइस, नेक्स्ट बताइएगा 123 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर क्या बनेगा कि बंगाल के नवाब अलीवर्दी खान ने 1740 ईस्वी में रामगढ़ राज्य से कर वसूलने हेतु किसे भेजा था? ये लीजिए और इसका आंसर फटाफट से सभी को छापिए, क्या हो जाएगा 123 का आंसर बिल्कुल बी हो जाएगा, हिदायत अली खान इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, यानी कि जितने भी ऑप्शन नंबर बी आप लोग चूज कर रहे हैं option number B should be correct answer, option number B. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 124 की कि बंगाल के सूबेदार हिदायत अली खान ने रामगढ़ राज्य पर कितने रुपए वार्षिक मालगुजारी तय की थी? आंसर बताइए सभी कोई फटाफट से, इसका क्या बनेगा? सभी को इसका आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा, what should be the correct answer. चलिए सभी को आंसर बताइए क्या बनेगा इसका आंसर। चलिए 124 का आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बारह हज़ार रुपये इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी आप लोग सी आंसर कर रहे हैं सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, बारह हज़ार रुपये। आगे बताइएगा, ये लीजिए कि बारह सौ इक्यावन से बावन में नरहत समया के किस जमींदार ने विष्णु सिंह पर आक्रमण कर उसे समझौता के लिए विवश कर दिया था? इसका आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। सभी को इसका आंसर बता दीजिए क्या इसका सही आंसर बनेगा।
क्या बात है। 125 का option number C should be correct answer, यानी कि कामगार खां इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी ऑप्शन नंबर सी आप लोग चूज कर रहे हैं, option number C should be correct answer, Kamgar Khan, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर 126 का सही आंसर ये लीजिए कि बंगाल के किस शासक ने सत्रह सौ तिरसठ में रामगढ़ के राजा विष्णु सिंह पर को पराजित कर करने हेतु सेना भेजी थी। कौन सी सेना भेजी थी, इसका आंसर आपको बताना है। इसका आंसर बता दीजिएगा सभी को क्या आंसर बनेगा। चलिए बताइए, बंगाल के किस शासक ने सत्रह सौ तिरसठ में रामगढ़ के राजा विष्णु सिंह को पराजित करने हेतु सेना भेजी थी। आंसर बताइएगा सभी कोई क्या बनेगा। 126 का आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, मीर कासिम इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी डी आप लोग आंसर कर रहे थे, D should be correct answer, Mir Qasim, ठीक है। ओके, 127 नंबर क्वेश्चन का आंसर बताइए सभी कोई क्या बनेगा। ये लीजिए कि सत्रह सौ तिरसठ में आ, मीर कासिम ने निम्न में से किसके नेतृत्व में रामगढ़ राज्य पर आक्रमण हेतु सेना भेजी थी। कितने लोग नए हैं, कितने नए लोग आज पहली बार सेशन को देख रहे हैं फर्स्ट टाइम, और किस जिला से हैं, किस डिस्ट्रिक्ट से हैं, फटाफट से एक बार कमेंट करिएगा सभी कोई, ठीक है। चलिए इसका आंसर बता दीजिएगा 127 का सी बनेगा, ठीक है, यानी कि मरकत खां, और ऑप्शन नंबर बी भी इसका आंसर हो जाएगा, यानी कि असदुल्लाह खां भी, ठीक है। Option number C should be correct answer, option number C जितने भी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। पहले बार कौन देख रहे हैं, फटाफट एक बार आंसर बता दीजिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 128 का सही आंसर बताइएगा क्या बनेगा कि विष्णु सिंह के बाद रामगढ़ राज्य का शासक निम्न में से कौन बना। ये लीजिए और आंसर बता दीजिएगा सभी कोई, इसका सही आंसर क्या बनेगा। डाल्टनगंज से है, ठीक है, इसका आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। नेक्स्ट बताइएगा 128 number question, option number B should be correct answer, यानी कि मुकुंद सिंह जितने भी आंसर कर रहे थे आप लोग, option number B C, option number B है ना, ऑप्शन नंबर बी जितने भी आप लोग आंसर कर रहे हैं, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है, मुकुंद सिंह। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं और बताइएगा एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन ये रहा, रामगढ़ राज्य की प्रथम राजधानी कहाँ थी। अभी हमने बताया ना कि रामगढ़ राज्य की प्रथम राजधानी कहाँ थी। एक सौ उनतीस का सही आंसर बताइएगा सभी कोई, क्या थी? सीसिया थी, हमने बताया ना सीसिया थी। और किसने बनाया था, तो सीसिया राजधानी किसने बनाया था अगर आपसे पूछ रहे बताइए। सीसिया राजधानी सबसे पहले किसने बनाया था अगर आपसे पूछे तो आंसर क्या करेंगे बताइए। बाघदेव सिंह, बाघदेव सिंह ने सबसे पहले सीसिया राजधानी बनाई थी, ये आपको याद रखना है। ईचाक अगर आपसे पूछे तो ईचाक क्या हो जाएगा बताइए, ईचाक हो जाएगा तेज सिंह, तेज सिंह हो जाएगा ईचाक, ठीक है। पद्मा अगर आपसे पूछे तो क्या हो जाएगा, पद्मा अगर आपसे पूछे तो ब्रह्मदेव नारायण, ब्रह्मदेव नारायण। अगर बादम आपसे पूछे तो बादम आपको क्या याद रखना बताइए? बादम अगर आपसे पूछ ले तब क्या आंसर करेंगे बताइए? बादम बिल्कुल हेमंत सिंह करेंगे, ठीक है, हेमंत, हेमंत सिंह इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। लेकिन रामगढ़ राज्य के प्रथम राजधानी अगर पूछ रहा है तब सीसीआई इसका आंसर करेंगे, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी बी आप लोग आंसर कर रहे थे बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 130 का, बताइएगा रामगढ़ राज्य की अंतिम राजधानी कौन सी थी? अंतिम राजधानी कौन सी थी? आंसर क्या बनेगा बताइए? अंतिम राजधानी 130 का आंसर बता दीजिएगा क्या बनेगा। अंतिम राजधानी थी ऑप्शन नंबर ए पद्मा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए जो कि अंतिम राजधानी थी। और ये किसने बनाई थी अगर आपसे पूछ ले तो अभी तुरंत हमने बताया था कि ब्रह्मदेव नारायण ने, ब्रह्मदेव नारायण ने पहले राजधानी बनाई। फिर उसके बाद इचाक की बात करते हैं तो इचाक के बारे में हमने बताया तेज सिंह याद रखिएगा, ठीक है, तेज सिंह आपको याद रखना है। उसके बाद अगर आपसे पूछे बादम, ठीक है, तो बादम आपको क्या याद रखना बताइए? बादम क्या हो जाएगा? हेमंत सिंह हो जाएगा, हेमंत सिंह, ठीक है। और अगर आपसे उर्दा पूछे तब भी हम बागदेव सिंह करेंगे, ठीक है, बागदेव सिंह। आंसर क्या बनेगा इसका? अंतिम राजधानी थी ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ए जितने भी आप लोग आंसर कर रहे हैं A should be correct answer, ठीक है, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और बताइएगा क्वेश्चन नंबर 131 का आंसर ये लीजिए। रामगढ़ राज्य की राजधानी और उसके संस्थापक के संबंध में निम्न में से कौन सा मिलान गलत है? तो देखिए सबसे पहले हमने बताया था सीसिया बाघदेव, ये बिल्कुल सही है। उसके बाद हेमंत सिंह बादम, ये भी बिल्कुल सही है। इचाक तेज सिंह, ये भी है। लेकिन पद्मा गलत हो गया क्योंकि पद्मा दलेल सिंह नहीं बल्कि दलेल सिंह किसका था बताइए? दलेल सिंह आपका रामगढ़ का था, ठीक है, दलेल सिंह रामगढ़ का था। लेकिन अगर हम पद्मा की बात करते हैं तो पद्मा का कौन था? तो ब्रह्मदेव नारायण था, ब्रह्मदेव नारायण। क्लियर हो गया। तो आंसर क्या बनेगा बताइए, कौन सा गलत है? तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी आप लोग डी आंसर कर रहे हैं D should be correct answer, D इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और बताइएगा इसका आंसर क्या बनेगा। दलेल सिंह के शासनकाल में रामगढ़ राज्य की राजधानी कौन सी थी? दलेल सिंह, दलेल सिंह कौन सी थी? अब बताइए, इसका सही आंसर आप बिल्कुल बता सकते हैं और सभी को बता दीजिएगा इसका आंसर क्या बनेगा। तो बादम की बात करेगा तो ये हेमंत हो जाएगा, ठीक है। रामगढ़ की बात करेगा तो रामगढ़ किसका हो जाएगा बताइए? रामगढ़, रामगढ़ दलेल सिंह, राइट। रामगढ़ किसका हो जाएगा बताइए? दलेल सिंह। अगर पद्मा की बात करेंगे तो अभी हमने बताया कि क्या हो जाएगा बताइए?
ब्रह्मदेव नारायण, ठीक है। और ईचाक के बारे में हमने क्या बताया, ईचाक के बारे में बताइए, तो ईचाक का याद रख लीजिएगा, बोलिए सभी को, बोलिए तेज सिंह, ठीक है, तेज सिंह। सारी चीज़ें क्लियर हो गई। तो दलेल सिंह कहाँ पर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। जितने भी सी आंसर कर रहे हैं सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। So option number C should be correct answer. आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं और आगे का आंसर दीजिएगा क्या बनेगा, ये लीजिएगा। रामगढ़ राज्य को कब समाप्त कर दिया गया था? रामगढ़ राज्य को कब समाप्त कर दिया गया था? इसका आंसर फटाफट से सभी को बता दीजिएगा। 133 का आंसर क्या बनेगा? 133 का आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 1955 में। Option number D should be correct answer. जितने भी डी आप लोग आंसर कर रहे हैं डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बात करते हैं, ये लीजिए इसका आंसर बताइए क्या बनेगा कि इनमें से किस अधिनियम के द्वारा रामगढ़ राज्य को समाप्त कर दिया गया था? किस अधिनियम के द्वारा रामगढ़ राज्य को समाप्त कर दिया गया था? बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक सबसे पहले इसको इंपॉर्टेंट मार्क करिए और इसका आंसर बताइए क्या बनेगा। One sixty one thirty four का सही आंसर क्या बनेगा? डी बनेगा, राइट, ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर बनेगा, यानी कि बिहार राज्य भूमि सुधार अधिनियम। जितने भी ऑप्शन नंबर डी आप लोग चूज कर रहे हैं, option number D should be correct answer. Next बताइएगा थर्टी फाइव का सही आंसर ये लीजिए कि बिहार राज्य भूमि सुधार अधिनियम किस धारा के तहत रामगढ़ राज्य को समाप्त कर दिया गया था। बिल्कुल सीक्वेंस में आपको मज़ा आ रहा होगा ये सेशन, ठीक है, आपको ये सेशन मज़ा ज़रूर आ रहा होगा, थोड़ा सा फास्ट कीजिए, ओके। लाइक कर दीजिएगा और नए लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा गाइस, नए लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और जो अभी तक लाइक नहीं किए हैं एक एक लाइक कर लीजिएगा। और इसका आंसर बताइए वन थर्टी फाइव का आंसर क्या बनेगा। वन थर्टी फाइव का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि धारा तीन के तहत। So option number C should be correct answer. जितने भी सी आंसर कर रहे थे करेक्ट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं वन थर्टी सिक्स का सही आंसर ये लीजिए। 1955 में निम्न में से किस तिथि को रामगढ़ राज्य को समाप्त कर दिया गया था? 1955 में रामगढ़ राज्य को किस तिथि को समाप्त कर दिया गया था? 136 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 26 जनवरी। 26 जनवरी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी option number C should be correct answer. जितने भी सी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ें, एक सौ चौंतीस का आंसर बता दीजिए क्या होगा। 136 का, सॉरी, बताइएगा कि खड़गडीहा राज्य की स्थापना कब की गई थी? खड़गडीहा राज्य की स्थापना कब की गई थी? फटाफट से इसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में छापिए और इसका आंसर बता दीजिए क्या बनेगा। एक सौ सैंतीस का बिल्कुल डी हो जाएगा, डी होगा पंद्रहवीं सदी में, ठीक है। Option number D should be correct answer. जितने भी आप लोग डी चूज कर रहे हैं डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बहुत बढ़िया, डी इसका सही आंसर है और जितने भी डी आंसर कर रहे थे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। खड़गडीहा राज्य की स्थापना पंद्रहवीं सदी में। नेक्स्ट बताइएगा, ये लीजिए, खड़गडीहा राज्य की स्थापना निम्न में से किसके द्वारा की गई थी? एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इसका आंसर सभी को बता दीजिएगा क्या बनेगा।
138 का आंसर बताइए। अब दूर नहीं है, बहुत जल्दी हम लोग कंप्लीट कर रहे होंगे। हंसराज देव, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी जितने भी आप लोग आंसर कर रहे थे, option number D should be correct answer, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस का सही आंसर कि हंसराज देव ने इनमें से किस जाति के शासक को पराजित करके हजारीबाग पर अपना प्रभाव स्थापित किया था? महत्वपूर्ण प्रश्न और इसका आंसर बता दीजिएगा सभी की तरफ से। हंसराज देव ने इनमें से किस जाति के शासक को पराजित करके हजारीबाग पर अपना प्रभाव स्थापित किया था? 139 का आंसर बी हो जाएगा, राइट। हाँ बिल्कुल बंदावत इसका सही आंसर हो जाएगा। जितने भी बंदावत आंसर कर रहे हैं यानी option number B should be correct answer. जितने भी बी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है बंदावत। नेक्स्ट बता दीजिएगा 140 नंबर क्वेश्चन, ठीक है, उसके बाद पाँच क्वेश्चन बचेगा। खड़गडीहा राज्य का विस्तार इनमें से किस वर्तमान क्षेत्र तक था? ये लीजिए इसका आंसर बता दीजिएगा, इसका आंसर क्या बनेगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट बताइए। 140 का आंसर, 140 का डी हो जाएगा, ठीक है, गिरिडीह, गिरिडीह इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी बी आंसर कर रहे हैं D, D should be correct answer. 140 का डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट बता दीजिएगा क्वेश्चन नंबर एक सौ थर्ट, एक सौ चौंतीस का सही आंसर कि 140 था ना गाइस, उसके बाद 140 जस्ट वेट, हाँ 141 का आंसर बता दीजिएगा। ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर कि खड़गडीहा राज्य के संस्थापक हंसराज देव मूलतः किस क्षेत्र के निवासी थे? ये लीजिए और इसका आंसर बता दीजिएगा सभी को, इंपॉर्टेंट है, इसका आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए। ये लीजिए, खड़गडीहा राज्य के संस्थापक हंसराज देव मूलतः किस क्षेत्र के निवासी थे? 141 का आंसर बताइए, डी इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि दक्षिण भारत जितने भी आंसर कर रहे हैं option number D should be correct answer. जितने भी डी आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट बताइएगा 142 का आंसर कि हंसराज देव ने उत्तर भारत के कर्ण, किस कर्ण के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किया था? किस वर्ण के साथ, आपको इसका आंसर बताना है, बताइए फटाफट से कि हंसराज देव ने उत्तर भारत के किस वर्ण के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किया था। 142 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ब्राह्मण जितने भी आंसर कर रहे हैं option number A should be correct answer. So A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए ब्राह्मण। आगे बताइएगा 143 का आंसर ये लीजिए, धालभूम के ढाल वंश के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन सत्य है, इसका आंसर बताना है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से बता दीजिए इसका आंसर क्या बनेगा। 143 का क्या बात है, ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? देखिए पहला है इस राज्य का विस्तार सिंहभूम क्षेत्र से था, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। उसके बाद क्या है कि इस वंश के शासन में नरबलि की प्रथा प्रचलित थी, ये भी बिल्कुल सही है। तो आंसर क्या बनेगा बताइए, option number C should be correct answer. जितने भी सी आप लोग आंसर कर रहे हैं सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। So option number C is correct one. Next बताइएगा 144 नंबर क्वेश्चन, मानभूम का सर्वाधिक शक्तिशाली राज्य कौन सा था? मानभूम का सर्वाधिक शक्तिशाली राज्य कौन सा था? आपको 144 का आंसर बताना है और फटाफट से इसका आंसर करिए, क्या हो जाएगा 144 का सही आंसर? बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा पंचेत। जितने भी आंसर कर रहे हैं option number C should be correct answer, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जितने भी सी आप लोग आंसर कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए बहुत बढ़िया गाइस, नेक्स्ट बताइएगा 145 का सही आंसर ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर। इनमें से किस राज्य का राज्य चिन्ह कपिला गाय की पूंछ थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये पूछा गया प्रश्न है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए और इसका सही आंसर फटाफट से बता दीजिए इंपॉर्टेंट मार्क करते हुए। 145 का answer, second last question of the day, बिल्कुल option number D should be correct answer. Option number D यानी कि पंचेत इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी डी आप लोग आंसर कर रहे हैं डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Option number D should be correct answer और डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आज का आखिरी प्रश्न, और कौन-कौन आज नए हैं चलिए एक बार फटाफट से बता दीजिएगा। और अभी तक जो लाइक नहीं किए हैं ना गाइस, लाइक कर लीजिएगा और नए लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा जितने भी नए हैं और पहली बार सेशन को देख रहे हैं, क्योंकि कितनी ज़बरदस्त मेहनत लगी है, यू कैन इमेजिन. नेक्स्ट बताइएगा क्वेश्चन नंबर 146 का सही आंसर, कि निम्न में से किस राज्य के राजाओं को गोमुखी राजा कहा जाता था? ये लीजिए इसका आंसर बता दीजिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न, ये भी इंपॉर्टेंट है और इसका आंसर सभी की तरफ से आना चाहिए। बताइएगा इसका आंसर क्या बनेगा? 146 का आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। और आज का सेशन आपको कैसा लगा ये भी फटाफट से कमेंट करिए कि आज का सेशन आपको कैसा लगा, ठीक है। आज का सेशन कैसा लगा फटाफट से सभी लोग कमेंट करके बता दीजिएगा, क्योंकि आज मैंने मेहनत किया है तो मेहनत का परिणाम दिखना चाहिए। और जो नए हैं लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। ऑप्शन नंबर क्या बन जाएगा? Option number A Panchet again इसका आंसर बन जाएगा। जितने भी आप लोग ए आंसर कर रहे हैं A is correct one, so option number A इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। कल का टॉपिक बताइए सर, कल का टॉपिक मैं बता दे रहा हूँ, डोंट वरी, ठीक है, कल का टॉपिक आपको मिल जाएगा। चलिए बताइएगा आज का सेशन आपको कैसा लगा, फटाफट से बताइए। झारखंड में अंग्रेजों का प्रवेश कल का टॉपिक रहेगा, ठीक है। Thank you so much, thank you, thank you and welcome, ठीक है। कल का टॉपिक मैं बता दे रहा हूँ, कल का टॉपिक रहेगा झारखंड में, झारखंड में अंग्रेजों का प्रवेश, झारखंड में अंग्रेजों का प्रवेश, अंग्रेजों का प्रवेश कल ये टॉपिक रहेगा और सभी लोग पढ़ के आइएगा और बहुत ही धमाकेदार सेशन रहेगा कल भी, बहुत ही इंटरेस्टिंग रहेगा क्योंकि इसके लिए भी हम-, हमने पीपीटी तैयार कर रखा है। तो नाइट वाली क्लास कब से होती है? नाइट वाली क्लास 8 बजे से होती है, शाम 8 बजे से 10 बजे तक, 9 बजे तक, जितना भी चल जाए, ठीक है। चलिए 8 बजे से क्लास होती है गैस। अब जितने भी लाइक नहीं किए हैं लाइक करके ही आपको जाना है, ठीक है।
लाइक करके ही जाना है, आप लाइक करके ही जाइएगा। जितने लोग इतना देर से देख रहे थे और अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो ईमानदारी से लाइक करके ही जाइएगा, बिना लाइक किए मत जाइएगा, वरना पाप के भागे बन सकते हैं। तो पुण्य के भागे बने और लाइक करें, और जो नए हैं वो सब्सक्राइब करें, ठीक है। और आज को हम सेशन ख़त्म करते हैं एक शायरी के साथ में। जब आँखों में अरमान लिया, जब आँखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, मुश्किल क्या आसान किया, ठान लिया तो ठान लिया, ठीक है। चलिए ठीक है गाइस, मिलते हैं कल एक बहुत ही इंथुजियाज्म के साथ में, नए इंथुजियाज्म के साथ में, इसी टाइम में सुबह 8 से 10, ठीक है। और तब तक के लिए मिलते हैं शाम में 8 बजे एक JSSC CGL की एक प्रैक्टिस सेट के साथ में। चलिए नेक्स्ट मिलते हैं।